हाई हुआ कि नहीं हुआ है? वीडियो के अंदर आते तो हाई हो ही जाता होगा, है? <laughs> आज है 10 जनवरी, आज का INA यानी कि Important News Analysis वास्तव में ही बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। दिल से बोल रहा हूँ, वीडियो को पूरा देखिएगा एंड तक। अगर मजा ना आ जाए तो बताना। इतना कुछ डिस्कस करूंगा, इतनी कुछ basic information, background information, practice question, मतलब बहुत कुछ आप लोगों को जानने को मिलेगा। और इसको हम लोग प्यार से बैलेंस डाइट बोलते हैं, इसीलिए बैलेंस डाइट बोलते हैं। सब कुछ है भाई साहब इसके अंदर। एक बार पूरी वीडियो को एंड तक देखेगा और फिर अगर मजा ना आए तो बताना कि कैसी रही वीडियो। ये जो वीडियो है ना यार, ये एक ऐसी वीडियो है कि पूरे दिन का निचोड़ जो होता है ना मेरा, वो आप लोगों को इस वीडियो में देखने को मिलता है। इतनी ज़्यादा ताकत इस वीडियो में लगाई जाती है जिसकी कुछ हद नहीं है। तो इसको अच्छे से एंजॉय करना, और फिर भी अगर कोई तसल्ली न हो तो एक बार देख लो। एक बार वो नहीं कहते कि पहले इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो, एंड तक देखना। जो वोकेबलरी वाला सेक्शन है ना, उसको भी सुनकर आप लोगों का मजा आएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट शब्द है, कई आप लोगों की जो अंग्रेजी को भी इंप्रूव करने का काम करेंगे। One liner short news question, बहुत ही शानदार आर्टिकल है बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में। आप लोगों के अधिकार के बारे में भी आर्टिकल हैं जो कि आप लोगों को मजा सिखा के जाएंगे कि किस तरीके से अपने अधिकारों के बारे में आप लोगों को बात करनी चाहिए। ठीक है, पहले ये बताइए कल का दिन कैसा रहा, ये कितना आप लोगों ने पढ़ाई की, इसी के साथ में आज के दिन के लिए शेड्यूल तैयार कर लिया है या फिर नहीं कर लिया है, ये जरूर बताना। इसी के साथ में किस तरीके से आप लोग जो है इस साल में अपनी ज़िंदगी को लेकर चल रहे हो, क्योंकि इस साल के 9 दिन आप लोग की ज़िंदगी में से जा चुके हैं, यानी कि ये महीना जो है आप लोग बोल सकते हैं कि मोटे मोटे तौर पर 1/4 से ज़्यादा आप लोगों का जा चुका है। तो कैसे चल रही है ज़िंदगी। इसी के साथ में जो भी क्वेश्चन पूछता हूँ उनका आंसर जरूर दिया करो। टाइम पर उठ गए थे जो डिसाइड किया था, अगर अपना खुद का डिसाइड किया हुआ टाइम पर भी आप लोग नहीं उठ पा रहे हो तो ये सोचने वाली बात है। मैंने नहीं बोला आप लोग किस टाइम उठना है, मैंने बस ये बोला है कि 6 बजे तक आप लोगों को लेक्चर में आ जाना है। ठीक है, जो रियलिटी में अपना शेड्यूल चेंज करना चाहते हैं, बहुत से ऐसे हैं जो कि काम करते हैं या फिर और भी कई सारी चीज़ों में बिजी हैं, कई सारी ऐसी जो बेसिकली फैमिली मेंबर हैं जो कि जिनके बच्चे हैं, परिवार को थाम रही है, वो अपने हिसाब से अपना शेड्यूल लेकर चल सकते हैं। मैं उनके बारे में बात करूं जिनको पढ़ाई के अलावा कोई काम ही नहीं है और फिर भी वो अपना शेड्यूल फॉलो नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर इसका क्या किया जाए इलाज, मुझे ये बता दो। कुछ ना कुछ तो इलाज करना पड़ेगा ना। अपनी ज़िंदगी को बिल्कुल ही एक तरीके से ना, उसमें क्या कहते हैं ना, उसको बिना पैंदी का लोटा बना रखा है, किधर को भी लुढ़क जाना है। मन किया सो गए तो सो गए, मन किया उठ गए तो उठ गए, मन किया नहा लिया तो नहाए, नहीं, नहीं नहाए तो चार चार दिन तक नहीं नहाए, मन किया तो आज प्रैक्टिस नहीं कर रहे नहीं कर रहे हैं। ये वाली ज़िंदगी जीनी है रियलिटी में। अभी यहाँ पर अटैम्प्ट देने की बात की गई UPSC के द्वारा, एक बच्चे के द्वारा शेयर किया गया, UPSC ने नहीं, मतलब जो बेसिकली SSC जीडी के द्वारा दी गई है, तो इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट हो रहा है। तो ये एक तरीके से सबको साथ में आकर ही इसके ऊपर काम करना पड़ेगा। एक बच्चा कह रहा है सर शेयर कर देना, शेयर एक के करने से नहीं होगी, सबको करना पड़ेगा। मैंने शेयर कर दिया, आप लोग भी शेयर करो ताकि जिस जिसको भी मिलना चाहिए अटेम्प्ट मिलना चाहिए, क्योंकि कोविड नाइन्टीन में बहुत सारे लोग परेशान हुए। इस लेक्चर की पीडीएफ भी आप लोगों को यहाँ पर मिलेगी, जाकर टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, इसमें सारी चीज़ें आप लोगों को मिल जाती है। इसी के साथ में SLV पीडीएफ के नाम से जो टेलीग्राम है वो, और आंसर राइटिंग वाला टेलीग्राम भी है, तो सारे टेलीग्राम फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, सारी चीज़ें अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं।
इसी के साथ में अगर आप लोगों को लगता है कुछ ऐसी चीज़ें जिससे कि आप लोगों को अपनी लाइफ इंप्रूव करनी है, वो अपनी ज़िंदगी में कभी भी इंक्लूड करने से मत शर्माइए। जब मौका मिले तुरंत इंक्लूड कर लीजिए और आराम आराम से फॉलो करते रहिए, वो आप लोगों की ज़िंदगी का पार्ट बन जाएगा। कुछ भी हो सकता है, मॉर्निंग में उठना, एक्सरसाइज करना, आंसर राइटिंग करना, क्वेश्चन प्रैक्टिस करना, अपना वेट घटाना, बीड़ी सिगरेट छोड़ना, दारू छोड़ना, अपनी आपको <coughs> एक सही नेचर का इंसान बनाना, कुछ भी कर सकते हो। बस आप लोगों के अंदर उसको एक तरीके से अडेप्ट करने के लिए आप लोगों के शरीर माइंड को तैयार करना है, ठीक है। फिर उसको आराम आराम से फ्लो में चलने दो। एकदम इमीडिएटली कुछ भी चेंज मत करो। आज चार घंटे पढ़ लो, कल से ना आठ घंटे पढ़ना स्टार्ट कर देंगे, डबल जंप ऐसे होगा, ऐसे होगा क्या, तुरंत ब्रेक डाउन हो जाओगे। आज चार पढ़ रहे हो, कल को साढ़े चार पढ़ लो, परसों को पाँच कर लो, या फिर दो तीन दिन तक साढ़े चार करते रहो, फिर तो थोड़ा थोड़ा करके पाँच कर लो। पंद्रह बीस दिनों में आप लोगों का टाइम बढ़ जाएगा भाई साहब, पर लेकिन ये पंक्चुअलिटी के साथ में करना पड़ेगा, फिर देखो क्या इंप्रूवमेंट होता है, ठीक है। फीडबैक जरूर देना, लेक्चर जैसा भी लगता है, अच्छा बुरा, अपनी जो भी आप लोगों की भावनाएं लिख देना। जो इतने सारे लोग लेक्चर देख रहे हैं, कम से कम पता तो चले कि कौन कौन देख रहे हैं, नाम तो पता चले मुझे, मुझे नाम भी नहीं पता है <laughs> देख देख कर निकल जाते हो <laughs> मेरा नाम तो सब जानते हो, वीर भाई, वीर भाई, वीर भाई को अपना भी नाम बता दिया करो मेरे भाई और बहनों <laughs> कम से कम आंसर तो दे दिया करो, गुड मॉर्निंग लिख दिया करो, मुझे पता तो रहेगी कौन कौन है <laughs> पता ही नहीं चलता है कौन कौन है, ठीक है। अच्छे से एंजॉय करेंगे, शानदार लेक्चर आएगा, रियलिटी में कह रहा हूँ, प्रॉमिस कर रहा हूँ, मजा आएगा सुनकर, नहीं आए तो बताना फिर बाद में, ठीक है। तो एक एक पॉइंट अच्छे से डिस्कस करेंगे और अच्छे से जो भी क्वेश्चन पूछूंगा उनका आंसर जरूर देना, ओके। दोस्तों ये जो आर्टिकल मैं आप लोगों को पढ़ाने जा रहा हूँ, इससे पहले एक बात बोलूंगा कि ये आर्टिकल पढ़ाऊंगा तो मैं आप लोगों को, पर लेकिन जो मैं पढ़ाऊंगा वो मानने की जरूरत नहीं है, आप लोग खुद फील करना कि ये सही है या फिर गलत है और आप लोग आंसर देना, ठीक है। आप लोगों को मैं बोलता हूँ कि डेली आप लोगों को आठ घंटे पढ़ना है, और बल्कि मैं तो ये बोलता हूँ कि आठ घंटे अगर बैठ गए आप लोग सुबह को, तो सीधा चार बजे उठना है आप लोगों को, उससे पहले आप लोगों को उठना नहीं है। यानी कि आठ से लेकर आप लोगों को बेसिकली बारह तक चार घंटे हो गए, और फिर बारह से लेकर चार तक चार घंटे हो गए। बस इतनी सी लिबर्टी है कि आप लोग पानी पी सकते हो, सुसु पोटी कर सकते हो, इसके अलावा कोई भी लिबर्टी आप लोगों के पास में नहीं है। तो आप लोगों की इफिशियंसी कैसी होगी आप लोगों को ये बताना है, मतलब काम करने में मन लगेगा, पढ़ने में मन लगेगा, अच्छे से कर पाओगे या फिर क्या फील होगा। एक तो ये पर्टिकुलर आप लोगों का बेसिकली एक तो ये तरीका है, एक, एक तरीका टाइप वन कि ऐसे आप लोगों को काम करना है। दूसरा काम करने का तरीका ये कि आप लोगों को आठ ही घंटे पढ़ाई करनी है, पर लेकिन ये आठ घंटे जो है आप लोगों ने ये चार ब्लॉक में डिवाइड कर दिए, यानी कि आप लोगों ने दो दो घंटे के ब्लॉक्स जो है वो डिवाइड कर दिए। पहले मॉर्निंग में आप लोग जो है पढ़े अपना दो घंटे, फिर उसके बाद में आप लोगों ने आधे घंटे का जो है ब्रेक ले लिया, फिर दो घंटे पढ़ रहे हो, फिर आधे घंटे का ब्रेक ले लिया, फिर दो घंटे पढ़ रहे हो, फिर आधे घंटे का ब्रेक ले लिया, और इसके बीच में भी आप लोगों ने दो दो चार चार मिनट अपना पानी पिया, हल्का फुल्का आप लोग उठ के टहले, घूमे फिरे और आराम से आप लोगों ने पूरा शेड्यूल कंप्लीट किया। तो टाइप वन में ज़्यादा एफिशिएंसी आएगी या फिर टाइप टू में ज़्यादा एफिशिएंसी आएगी, यानी कि किस में ज़्यादा प्रोडक्टिविटी आएगी, किसका रिजल्ट जो है वो ज़्यादा बेहतरीन आएगा, ये आप लोगों को बताना है। आप लोग बोलोगे सर ये कहानी सुना क्यों रहे हो? यही कहानी जो है अभी आईएलओ के द्वारा सुनाई गई है, जिसको इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं। और कहानी नहीं सुनाई है, उसने इस कहानी के फायदे बताए हैं। यानी कि अगर फ्लेक्सिबल वर्किंग होती है और जो एक तरीके से एक तो बैठा कर काम करा दिया, एक है फ्लेक्सिबल है, उससे इंसान की प्रोडक्टिविटी बढ़ती है और एक लाइफ और वर्क में बैलेंस बना पाता है। यानी कि अगर आप लोग कहीं पर काम कर रहे हैं और सामने वाले ने आप लोगों को फोर्स कर दिया कि नहीं बिल्कुल ऐसा ही होना है, एक भी पत्ता इधर से उधर नहीं हिलना चाहिए, ये काम इस टाइम तक ही कंप्लीट करके देना है, मतलब सामने वाला जो है बीमार पड़ा हुआ है, सामने वाले के सर में दर्द है, या सामने वाले को इतना अर्जेंट काम आ गया कि वो रोक ही नहीं सकता, उसको करना ही करना पड़ेगा, तो फिर क्या करेगा भाई साहब, छोड़ के भाग जाएगा। <laughs> ठीक है, कहेगा ये इंसान पागल है, मुझे पागल कर देगा। तो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ये एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है इंटरनेशनल लेवल पर जो कि देखती है कि किस तरीके से लेबर जो है, यानी कि लेबर मतलब जिससे हर एक इंसान जो काम करता है वो लेबर एक तरीके का लेबर मतलब आप तो एक तरीके से नेगेटिव तरीके से मत लेना, इनडायरेक्ट वे में बोलूँ तो मैं भी मॉर्निंग में जब उठता हूँ आप लोगों के लिए पीपीटी बनाता हूँ, एक तरीके से लेबर का ही काम है। फिर आप लोगों के लिए लेक्चर रिकॉर्ड किए जा रहे हैं, फिर आप लोगों तक ये सारी चीज़ें डिलीवर की जा रही हैं, अपलोड किए जा रहे हैं, डिकोड किए जा रहे हैं। तो एक तरीका ये लेबर फोर्स ही तो है जो एक तरीके से काम यहाँ पर कर रहा है, ठीक है। तो ये एक तरीका काम है, ये आप लोगों तक फिर चीज़ें पहुँचती हैं यहाँ पर। तो कहने का मतलब क्या हो गया, इसके पीछे एक पूरा सिस्टम चलता है। तो यहाँ पर अगर इसमें कोई फ्लेक्सिबिलिटी ना हो, मान लीजिए मैं दो बजे जैसे उठ गया, ठीक है, दो बजे के बाद में मैंने क्या किया, बीच में सबसे पहले तो इससे इससे थोड़ा सा पहले उठता हूँ, इसके बाद में पहले अपना थोड़ा पानी वानी पी लिया गर्म करके, ठीक है, फ्रेश व्रेश हो लिया, अगर थोड़ा सा मन किया तो पाँच सात मिनट जो है हल्की फुल्की एक्सरसाइज कर ली। उसके बाद में उठ के फिर न्यूज़पेपर खोला, उसमें देखा क्या क्या चीज़ें हैं, कुछ जो ऐसी चीज़ें पीपीटी जो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होती हैं, कुछ क्वेश्चंस वगैरह वो देखे। उसके बाद में फिर यहाँ पर रिकॉर्ड डिकोड सारी चीज़ें करना स्टार्ट किया। तो ऐसा नहीं कि बिल्कुल फिक्स बैठ के चीज़ें होती हैं, हल्का फुल्का सा बीच बीच में ऐसे वॉशरूम चले गए, अपना कुछ हल्का फुल्का खा लिया उठ के, तो इस तरीके से आराम से चीज़ें चलती रहती हैं और आप लोगों तक <coughs> ये वीडियो जो है पहुंच पाती है। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जैसे कि वोकैबुलरी वगैरह, ये सारी चीज़ें, क्वेश्चन जो जो बाद वाला सेक्शन होता है उसको थोड़ा सा प्री एक तरीके से तैयार कर लिया, फिर मॉर्निंग में उसको बैठ के रिकॉर्ड कर दिया, ठीक है। क्योंकि सारी चीज़ें अगर मॉर्निंग में ही इसको बनाने बैठेंगे तो लेक्चर जो है वो है लगभग आप लोगों का मुझे लगता है कि नौ दस बजे आएगा, समझ रहे हैं आप लोग। तो इसलिए इसके पीछे बहुत सारा टाइम लगा होता है, मॉर्निंग के तो टाइम लगा ही लगा रहता है, पूरे दिन में भी क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो भी कलेक्ट किया जाता है, पर लेकिन सारी की सारी जो भी टाइमिंग होती है वो फ्लेक्सिबल रहती है ताकि मैं आसानी से काम कर सकूं और आप लोगों तक ये चीज़ें लेकर आ सकूं, तभी इफिशियंसी के साथ में ये सारी चीज़ें जो है मैं डिलीवर कर पाता हूं। समझ रहे हैं आप लोग क्या बोला मैंने?
अब ये जो लेक्चर आप लोगों को मिलता है, इस लेक्चर में इतनी मेहनत रहती है कि आप लोग इसको अच्छे से अपनी लाइफ में एंजॉय कर सकते हैं और जब एग्जाम में बैठेंगे तो कंफर्टेबल फील कर सकते हैं। इसीलिए यहाँ पर काम के और लाइफ के बीच में बैलेंस बना पा-, पाते हैं। कभी कहीं जाना पड़ गया, जैसे मैंने बोला था, जैसे अभी रिसेंटली कुछ दिनों से काफ़ी ज़्यादा टाइट शेड्यूल हो गया, रात को काफ़ी लेट लेट तक बैठकर लेक्चर रिकॉर्ड करना पड़ रहा है, पर लेकिन मॉर्निंग में आप लोगों तक लेक्चर आ जा रहा है टाइम पर, ये बहुत बड़ी बात है, ये गनीमत है मेरे लिए। <laughs> इस चीज़ का तो मैं ऊपर वाले का शुक्रगुजार हूँ कि मैं कहीं भी घुमाऊँ, कुछ भी हो जाए, पर लेक्चर टाइम तक पहुँच जाता है। बस यही एक चीज़ है जो मेरे दिल को तसल्ली देती है। तो ये क्या है, ये फ्लेक्सिबल टाइमिंग ही तो है, वरना आप लोग सोचो कि अगर ऐसा ना होता तो फिर कैसे लेक्चर रिकॉर्ड और डिकोड ये सारी चीज़ें कर पाता। तो life balance across the globe जब आप लोग देखोगे यहाँ पर, तो ये कंट्री है जिसमें नीदरलैंड आप लोगों को टो- <coughs> टॉप पर देखने को मिलेगी, Denmark, France, Spain, Belgium, Norway, Germany, Sweden, ये यहाँ पर काफ़ी अच्छे से बैलेंस बना पा रही है। अगर अपने देश के अंदर आप लोग लोगों को देखोगे ना, मतलब वो इंजॉय करना भूल गए हैं चीज़ों को, ऐसा देखने को मिलेगा। जैसे पेरेंट्स हैं वो बच्चों के पीछे लगे रहते हैं कि इनको कामयाब करना है, अपनी ज़िंदगी इंजॉय नहीं कर पाते हैं। सोचो आप लोगों को पेरेंट्स से पूछना, खासकर गांव में जो रहते हैं, उन्होंने मूवी थिएटर में लास्ट मूवी कौन सी देखी थी, वो लास्ट टाइम बाहर कब घूमने गए थे, आप लोग फील करोगे कि वो अपनी ज़िंदगी कैसे जी रहे हैं। बस पूरे टाइम ये रहता है कि जैसे तैसे जुगाड़ कर कर आप लोगों तक पैसे पहुंचाने हैं, आप लोग खुश रहो, आप लोगों की ज़िंदगी अच्छे से चलती रहे, आप लोग बीमार ना हो, वो वाला पूरे टाइम माइंड में चलता रहता है। तो ये वाली चीज़ आप लोग देखो, ठीक है। कहीं ना कहीं ये बच्चों के ऊपर रेस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है कि माँ बाप की अब उनको ध्यान रखना है, और ये रखना भी है क्योंकि उनकी वजह से आप लोग यहाँ पर आके पहुँचे हो। पर लेकिन माँ बाप को भी अपनी ज़िंदगी जीनी चाहिए, उनको भी अपना आप को टाइम देना चाहिए। ऐसा नहीं कि बच्चों के पीछे लगा दिया। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं खासकर जो एक तरीके से फिर माँ बाप को वृद्धाश्रम में डाल देते हैं ले जाकर, ऐसे बच्चे आप लोगों को देखने को मिलते हैं। तो अपनी ज़िंदगी अगर अच्छे से जिए तो ये रिग्रेट नहीं रहेगा बाद में कि हाँ यार हम लोगों ने ज़िंदगी नहीं जी इसके पीछे लगा दी और इसने ये हरकतें कर दी। आप लोग समझ रहे हैं बात, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है अपने आप में। इसी के ऊपर स्टडी की गई है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, और उसने बताया कि work time and work life balance ये अराउंड द वर्ल्ड जो है इसमें इसने बताया यहाँ पर। इसमें रिपोर्ट के अंदर में यहाँ पर की हाईलाइट्स यही है कि शॉर्ट टाइम वर्क और वर्क शेयरिंग मेजर्स जो है वो हेल्प करते हैं जो काम को रिड्यूस करने में, और इसी के साथ में कोविड नाइन्टीन में बहुत फायदा इसकी वजह से देखने को मिला। दूसरा, फ्लेक्सिबिलिटी जब रहती है ना इंडिविजुअल के लिए तो कंपनी के लिए तो कलेक्टिवली एक तो वर्क आवर रिड्यूस हो जाते हैं, और इसी के साथ में इफिशियंसी भी आप लोगों को यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आएगी। अब आप लोग बताओ ये बात सही है या फिर गलत। जब इतनी बात यहाँ पर कर ली है तो ये ऑर्गेनाइजेशन इतनी प्यारी प्यारी बात बता रही है तो उस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में भी जानना बनता है, बनता है कि नहीं बनता है। इसको बोलते हैं I L O, international labour organisation. ये वही ऑर्गेनाइजेशन है जो कि 1919 में बनाई गई थी। इसीलिए जब मैंने 2019 में आप लोगों का लेक्चर लिया था, मैंने कहा ये ऑर्गेनाइजेशन है, इसके ऊपर क्वेश्चन आएगा <laughs> और 100 साल कंप्लीट हो चुके हैं और कई सारे एग्जाम्स में लगातार क्वेश्चन पूछे गए, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। ट्रीटी ऑफ वारसाई 1919 में साइन की गई, ये ऑर्गेनाइजेशन बनाई और इस ऑर्गेनाइजेशन ने इतना बेहतरीन काम किया आगे चलकर भाई साहब, इसको 1969 में इस ऑर्गेनाइजेशन को नोबेल पीस प्राइज दे दिया।
क्योंकि इसने लोगों के अंदर भाईचारा और सोशल जस्टिस को प्रमोट किया। तो यूएन की अकेली इकलौती ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसके अंदर में आप लोगों को गवर्नमेंट, इसी के साथ में काम देने वाला यानी कि एम्प्लॉयर, इसी के साथ में काम लेने वाला यानी कि एम्प्लॉय, तीनों के तीनों एक साथ आप लोगों को यहां पर नजर आ जाएंगे। तो ये ट्राइपार्टाई यूएन की एजेंसी है इकलौती, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। हेडक्वार्टर कहां पर है इसका, ये तो आप लोगों को बताना है। इसके द्वारा दो रिपोर्ट और प्रस्तुत की जाती है जो कि अक्सर एग्जाम में पूछी जाती है। याद रखिएगा, वर्ल्ड जो इकोनॉमिक और इसी के साथ में सोशल आउटलुक वाली जो रिपोर्ट है वो यही ऑर्गेनाइजेशन प्रस्तुत करती है। दूसरी जो रिपोर्ट है वो है world wage report, world wage नहीं, वर्ल्ड मतलब ग्लोबल, ठीक है, तो ग्लोबल वेज रिपोर्ट। तो ये दोनों रिपोर्ट जो है वो यही ऑर्गेनाइजेशन प्रस्तुत करती है। तो कल को चलकर पर्टिकुलर रिपोर्ट का नाम देकर पूछ लेगी बता दो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन प्रस्तुत करती है, तो आप लोगों के माइंड में उसको लेकर कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो ये था पूरा आर्टिकल। अब आप लोग बताओ कि आप लोग किस तरीके से इसको देखोगे, मतलब आप लोगों को क्या लगता है कि हमारे देश में हम लोग अच्छे से बैलेंस कर पा रहे हैं या फिर बस काम के पीछे लगे हुए हैं और अपनी ज़िंदगी में इसी को इसी में ढकेले जा रहे हैं, या अपनी लाइफ को एंजॉय भी करते हैं। अक्सर आप लोगों ने देखा होगा अंग्रेजों की लाइफ में वो क्या करते हैं, दबा के काम करते हैं चार पाँच दिन और वीकेंड में अपना घूमने निकल जाते हैं, वीकेंड में अपना लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं, पैसा जो कमाया उसको अपना खर्च कर डाला। हमारे यहाँ पर सेविंग, बच्चे मतलब समझ रहे हैं आप लोग, मतलब माँ बाप अभी बने नहीं है, मतलब जो अभी बनने के प्रोसीजर में है, उनकी शादी हुई है, वो बच्चों के बुढ़ापे के बारे में सोचने लगता है कि बच्चों को क्या क्या फैसिलिटी देनी है। पहले अपनी फैसिलिटी देख लो अच्छे से। <laughs> ये एक तरीके से खूबसूरती भी है हमारे देश की। हमारा एक ऐसा देश है जो एक बाप जो होता है वो बाप जो है वो नब्बे साल की उम्र में भी अपने वो कम से कम पचास साठ साल के बच्चे को पालता है, ठीक है। ये हमारे देश की खूबसूरती है, वरना और जगह ना लात मार के भगा देते, चलो बहुत हो गया, आप कमाओ और खाओ, एंजॉय करो अपनी लाइफ को। तो ये हमारे देश का जो एक सिस्टम है ना, जो एक फैमिली कल्चर है, ये आप लोग कहीं नहीं देखने को मिला। तो खुश नसीब हो इस देश में पैदा हुए हो, ये बात हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। आप लोग की क्या रहे इसके बारे में, आर्टिकल के बारे में बताइएगा और फीडबैक जरूर देना जो भी आप लोगों के माइंड में इसको रिलेटेड हो बातें। एक माँ जिसके बच्चे को पिछले कई सालों से प्रॉपर खाना नहीं मिला है, पहनने के लिए कपड़े नहीं मिले हैं, उस माँ को एक ऐसी जगह पर ले जाके छोड़ दिया गया जहाँ पर दुनिया भर का खाना है, दुनिया भर के कपड़े हैं, हर एक चीज़ अपने बच्चे को पहना सकती है, खिला सकती है। तो वो माँ अपने बच्चे को क्या क्या नहीं देगी, सोच के देखो एक मिनट के लिए। उसका मन करेगा कि सब कुछ अपने बच्चे पर लौटा दे। ऐसा ही था कुछ ऐसा माहौल जब हमारे देश का संविधान बना जा रहा था। हमारे देश के संविधान निर्माता जो थे वो उस टाइम पर ऐसा फील कर रहे थे कि यार 200 साल की गुलामी हो चुकी है, अब कम से कम अपने देश के नागरिकों को ऐसे ऐसे अधिकार दे देने हैं ताकि वो उसको शानदार तरीके से एंजॉय कर सकें और अपनी लाइफ को एक अच्छी लाइफ बनाकर अपने देश को आगे लेकर चल सकें। इसी के चलते उनके माइंड में कॉन्सेप्ट आया, तो वो कॉन्सेप्ट था फंडामेंटल राइट। इन्हीं फंडामेंटल राइट को आप लोग मौलिक अधिकार बोलते हैं और इन्हीं मौलिक अधिकार को संविधान के तीसरे भाग में रखा गया है।
जब तीसरे भाग में इनको रखा गया तो इनके लिए कुछ आर्टिकल दिए गए और वो आर्टिकल थे आर्टिकल 12 से लेके आर्टिकल 35 तक का, जो कि अलग अलग एरिया में डिवाइड करके ये बताते हैं कि किस एरिया का कौन कौन सा अधिकार है। इसी के अंदर एक आर्टिकल है आर्टिकल 19। ये अपने ही आप में इतना बड़ा आर्टिकल है कि जब मैंने पॉलिटी में आप लोगों को लेक्चर लिया था इसका, तो एक दिन में पूरा ये एक आर्टिकल कवर किया था। इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि ये आर्टिकल अकेला कितना पावरफुल है। जब मैं आप लोगों से आर्टिकल 19 के बारे में यहाँ पर आप लोगों से बातें कर रहा हूँ तो आर्टिकल 19 जो है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा सेकंड पार्ट के अंदर जब आप लोग जाएंगे, मतलब सेकंड पार्ट या सेकंड सेक्शन आप लोग बोल सकते हैं। पहला हो गया समानता का अधिकार, दूसरा हो गया स्वतंत्रता का अधिकार। तो समानता के बाद में जब सबको समानता दे दी गई, इसका मतलब है कि अब स्वतंत्रता देनी पड़ेगी, यानी कि इंडिपेंडेंस सबको मिलना चाहिए। तो ये एक तरीका अधिकार है जो कि आर्टिकल 19 से लेके आर्टिकल 22 तक यहाँ पर कवर किए जाते हैं। इसके अंदर में आप लोगों को क्या देखने को मिलते हैं, freedom of speech and expression, assembly, association, movement, और कहीं पर जाकर रह सकते हैं और अपना काम कर सकते हैं, ये सारी चीजें हैं। इसी में आप लोगों को कोऑपरेटिव सोसाइटी भी देखने को मिलती है। इसी में आप लोगों को अपने जो एक्सप्रेशन है वो बता सकते हैं, कहां पर जाकर आप लोगों को काम करना है, कहां पर जाकर आप लोगों को रहना है। पूरे देश की फिजिकल बाउंड्री के अंदर में ये आप लोग खुद डिसाइड करोगे, कोई आप लोगों को ये काम करने से रोकेगा नहीं। ये सारी चीजें आप लोगों को यहां पर देखने को मिल रही है। इससे क्या समझ में आता है? इससे ये समझ में आता है कि हमारे संविधान निर्माताओं ने बाल्टी भर भर कर हमारे ऊपर फंडामेंटल राइट उलेट दिए कि लो एंजॉय करो अपनी लाइफ को और शानदार तरीके से जियो इसको। पर लेकिन एक बात ध्यान रखना, जब वो ये सारे आर्टिकल हम लोगों को दे रहे थे उस टाइम पर उनके मन में जरा सा भी द्वेष नहीं था। वो नहीं चाह रहे थे कि कोई भी किसी भी तरीके से जो है अपने अधिकारों से वंचित हो, तो इसलिए उन्होंने बड़े ही शिद्दत से इन अधिकारों को दिया। पर आप लोग खुद देखो, क्या आज की डेट में हम लोग अपने उन अधिकारों को ढंग से इस्तेमाल कर पा रहे हैं? अगर ढंग से आप लोग देखोगे यहाँ पर तो कई जगह हम लोग जब अपने अधिकारों का ढंग से इस्तेमाल नहीं करते हैं, आधों को तो इन अधिकारों के बारे में पता भी नहीं है, और जिनको पता है वो भी ढंग से इस्तेमाल नहीं करता है, और जो कोई करना चाह रहा है तो वो ढंग से कर भी नहीं पा रहा है। ऐसी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर अगर बात करें, कुछ लिमिटेशन भी लगाई गई है संविधान निर्माताओं के द्वारा कि ठीक है, आर्टिकल जो 19 का फर्स्ट है वो आप लोगों को पावर देता है कि freedom of speech and expression आप लोगों के पास में है, पर लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप लोग अपनी freedom of speech and expression का इतना ज़्यादा इस्तेमाल करें कि किसी को भी उठाकर गाली दे दी, किसी को भी उठाकर पत्थर मार दिया, किसी को कुछ भी बोल दिया, तो ये बिल्कुल गलत है। और यहाँ पर सबसे बड़ी बात जो आई इस आर्टिकल में रिस्ट्रिक्शन लगाने की, तो इसका एक सेक्शन डाला गया दो, उसमें रिस्ट्रिक्शन के बारे में बातें की गई, यानी कि आप लोगों के अधिकार तब तक ही आप लोगों के अधिकार है जब तक आप लोग उनको एंजॉय कर रहे हो। अगर ये एंजॉयमेंट किसी दूसरे की लाइफ में दखल बन गया है तो फिर ये अधिकार आप लोगों का छीन लिया जाएगा, ऐसा आप लोग यहां पर बोल सकते हैं। ये इस तरीके से आप लोग यहां पर समझ सकते हैं कि स्टार्टिंग में जब ये आर्टिकल 19 इसका अधिकार जो है सबको मिला, तो सबसे पहले यहां पर बोला कि स्टेट के खिलाफ यहां पर बेसिकली बातें की गई। स्टेट मतलब गवर्नमेंट, यानी कि अगर आज की डेट में फ्रीडम ऑफ स्पीच कोई करता है और यहाँ पर गवर्नमेंट जो है उसका फ्रीडम ऑफ स्पीच रोकती है तो आप लोग डायरेक्ट कोर्ट में जा सकते हो, आर्टिकल 32। इसीलिए संविधान में जब ये आर्टिकल रखा गया तो भीमराव अंबेडकर जी ने काफ़ी बड़ी स्पीच दी और इसको काफ़ी डिटेल में एक्सप्लेन किया कि ये आत्मा है संविधान की और फंडामेंटल राइट की, क्योंकि किसी के भी अगर फंडामेंटल राइट का हनन हो रहा है तो वो डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट यानी कि हाईएस्ट कोर्ट में जाकर अपील कर सकता है। तो इतनी ज़्यादा पावर यहाँ पर फंडामेंटल राइट को जो है उठाकर दे दी इस अकेले आर्टिकल की वजह से। आप लोग खुद समझिए यहाँ पर। तो उस टाइम पर यह बोला गया था कि कोई भी सरकार अगर कुछ गलत करेगी तो उसके खिलाफ हम लोग कोर्ट में जा सकते हैं। पर लेकिन अभी जो मुद्दा निकल कर आ रहा है वो यहाँ पर सरकार तक सीमित नहीं रह गया है। अगर जस्ट नॉट ओनली स्टेट यानी कि नॉट जस्ट स्टेट यानी कि सरकार के खिलाफ तो ये होता ही होता है, ये प्राइवेट सिटीजन के खिलाफ भी है। यानी कि आप लोग अपना फ्रीडम ऑफ स्पीच एक्सप्रेशन आप लोग एंजॉय कर रहे हो, पर लेकिन सरकार जो है उसको आप लोगों को एंजॉय नहीं करने दे रही हो, आप लोग कोर्ट में चले गए। सेम कंडीशन ये है, सरकार तो साइड में हो गई, अगर कोई इंडिविजुअल भी आप लोगों के freedom of speech and expression का हनन करता है तो भी चैलेंज किया जा सकता है, यानी कि प्राइवेट सिटीजन के लिए भी एप्लीकेबल होगा। सुप्रीम कोर्ट ने इसका ये दायरा अभी एक्सपेंड कर दिया है। कहने का मतलब क्या है कि इसको प्रॉपर एक्सप्लेन किया है कि भाई साहब आप लोगों का अधिकार जो है आप लोगों का अधिकार है, इसका मतलब ये नहीं कि वो दूसरे के अधिकारों को छेड़े यहाँ पर। तो ये बात आप लोगों को ध्यान में यहाँ पर रखनी पड़ेगी। तो ये काफी इंपॉर्टेंट मुद्दा है जो कि आप लोगों के माइंड में बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। अब कुछ ऐसी बातें मैं आप लोगों को बताऊंगा, एक पॉलिटी का स्टेटिक पोर्शन आप लोगों का कवर होगा काफी अच्छे से और आप लोग उसको समझोगे तो आगे आंसर भी दे पाओगे कई जगह पर। जैसे कि आर्टिकल 19 में आखिर क्या क्या आता है, ये ऐसे पॉइंट हैं जिनसे कई बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। पुराने पेपर उठाकर देखोगे ना तो ये अकेला सेक्शन आप लोगों को कई सारे क्वेश्चन देकर जाएगा। हमारे देश के नागरिक जो जो भी हैं, आप देश के नागरिक हो, देश के नागरिक होने के साथ ही आप लोगों को अधिकार मिल जाते हैं कई सारे हमारे देश में। आप लोग वोटिंग डाल सकते हो, कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन पर आप लोग जाकर बैठ सकते हो। तो ये सारे जो अधिकार है ना, ये सबको नहीं है, ये आप लोगों के लिए आप लोग बोल सकते हो कि अपॉर्चुनिटी के तरीके से है कि आप लोगों को ये चीज़ें मिली हुई है। ऑल सिटीजन यहाँ पर उनको छह अधिकार मिले हुए हैं जिनको डेमोक्रेटिक राइट्स के नाम से भी आप लोग बोल सकते हो। पहला है freedom of speech and expression, यानी कि आप लोग स्पीच और एक्सप्रेशन दे सकते हो किसी भी तरीके से, लिखकर, बोलकर, किसी बुक में छापकर, न्यूज़पेपर में छापकर, तो ये आप लोगों का अधिकार है। आर्टिकल 19 के ए में आप लोगों को ये देखने को मिलेगा। 19 के जब बी में जाएंगे तो पीसफुल असेंबली आप लोग कर सकते हो बिना हथियार के। ऐसे नहीं कि हथियार लेकर वहां खड़े हुए और कोई भी आए तो भाई साहब ठोक देंगे, ऐसे नहीं होना है। आप लोग शांति में किसी भी एक मुद्दे पर बैठकर डिस्कस कर सकते हो, तो ये आप लोगों का अधिकार है। आर्टिकल सी में मैंने बताया था कोऑपरेटिव सोसाइटी, ठीक है। बी में याद रखना मिल सकते हो पीसफुल बिना बॉम्ब के, बॉम्ब नहीं होना चाहिए आप लोगों के हाथ में, ठीक है, एक तरीके से ऐसे याद रखना, ठीक है। इसी के साथ में फ्रीली मूव कर सकते हो थ्रू आउट द कंट्री, जहां पर मन करे वहां पर जाकर आप लोग लाइफ को एंजॉय कर सकते हो। आज तमिलनाडु में, कल को गोवा में, परसों को हो गए आसाम में, कहीं पर भी आप लोग जाकर रह सकते हो। तो बात की जा रही है कि रिजाइड कर सकते हो और सेटल कर सकते हो any part of the country. जैसे नहीं इंजीनियर है कहीं पर भी जाकर रह लेता है और कितने भी डिस्टेंस पर आप लोग घूम सकते हो। तो डिस्टेंस यानी कि घूम सकते हो फ्रीली, डी में आ गया। ई यानी कि इंजीनियर कहीं पर भी जाकर सेटल हो सकता है, ठीक है। एफ जो है यहाँ पर ये आप लोगों का राइट है एक तरीके से कि आप लोगों को जो है कुछ ना कुछ काम मिले, कहीं पर भी जाकर आप लोग अपना प्रोफेशन स्टार्ट कर सकते हो। तो यानी कि आप लोग फंड इकट्ठा करने के लिए कहीं पर व्यापार कर सकते हो, तो कोई भी अपना बिजनेस व्यापार ऑक्यूपेशन कर सकते हो कहीं पर भी जाकर। तो ये अधिकार आप लोगों के मिले हुए हैं। अगर कोई आप लोगों को बोलने लगे यार इस एरिया में आकर क्यों रहने लगे, तो बोलना फंडामेंटल राइट है और संविधान ने दे रखे हैं और हम लोगों ने वीर सर की क्लास में पढ़ा है कि कहीं पर भी जाकर हम लोग रह सकते हैं, ठीक है, है कि नहीं। <laughs> पोलटी पढ़ के आए हैं अधिकारों की तरह, ऐसे नहीं कि बस रट के आए हैं, ठीक है, समझ कर आए हैं अधिकारों को, ओके। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा। ओरिजिनली अगर बात करें इसके अंदर सेवन थे, पर लेकिन एक ही हटा दिया गया, जो कि मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन भी किया था। डिलीट किया गया फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट के द्वारा 1978 में। आखिर ऐसा क्यों किया गया? ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि आप लोग सोचो आज की डेट में हम लोगों को कहीं पर एक हाईवे बनाना है, उस हाईवे के बीचों बीच में एक पर्टिकुलर इंसान का खेत आ रखा है। अब वो उसका फंडामेंटल राइट बन गया कि वो उसको बेचे या ना बेचे। अब कोई उसके खेत खरीदने की अगर कोशिश करेगा तो कल को कोर्ट में चला जाएगा। अब कितने भी जोर लगा लेना उसका खेत कोई खरीद नहीं पाएगा और इसका मतलब वहाँ हाईवे नहीं बनेगा। तो कुछ ऐसे डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट थे जिसकी वजह से यहाँ पर दिक्कतें आने लगी जब लैंड को, प्रॉपर्टी को प्राइवेट कैटेगरी में डाला गया, यानी कि फंडामेंटल राइट में डाला गया। प्राइवेट प्रॉपर्टी तो अभी है, पर फंडामेंटल राइट का मतलब है कि उसने मना कर दिया तो भाई साहब ये समझो कि वीटो लग गई <laughs> एक तरीके से, जो कि यूएन के अंदर में लगती है। तो कितनी खतरनाक है कि मना कर दिया तो पूरा हाईवे खत्म, वहां पर सोचो कितने सारे लोगों का नुकसान होता। तो इसलिए बोला गया कि सबसे पहले तो इसको डिलीट मारो। 1978 में फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट किया गया और यहाँ पर इसको डिलीट किया गया, ठीक है, ताकि यहाँ पर उसको आराम से चीजों को सेटल किया जा सके। जो अधिकार हैं वो एक तरीके से अवेलेबल है ओनली टू द सिटीजन, ऐसा नहीं कि किसी को भी अधिकार मिल जाएंगे, कोई फॉरेनर आकर इनको एंजॉय कर सकता है, ठीक है। कई सारे अधिकार ओनली सिटीजन को आप लोगों को देखने को मिलेंगे, तो these right available only to the citizen, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। इसमें जो 19 का 2 है उसमें क्लोज डाल दी गई है कि अगर कोई भी कुछ ऐसी हरकतें करता है कि हमारे देश को नुकसान पहुंचता है, हमारे यहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर की कंडीशन जो है वो खराब करती है, किसी भी तरीके का कोई ऑफेंस यहाँ पर समाज को लड़ाने का काम करता है, संप्रभुता के ऊपर कोई क्वेश्चन मार्क उठाता है, तो ऐसे लोगों को मुर्गा बनाकर उनको जो है उन्हें कहते हैं कि उनकी उनकी जो क्या कहते हैं टुई को लाल किया जाएगा, <laughs> ठीक है, मिल्खा सिंह में नहीं कहता भाई मेरी टुई, ठीक है, तो वाली टुई जो है वो लाल की जाएगी ताकि वो जो है वो जो भी लाल है वो लाल पीला हो जाए और आगे से ऐसी हरकतें ना करे। तो अब तक यहाँ पर ये सारी चीज़ें स्टेट के खिलाफ बोला करते थे, पर लेकिन अब इंडिविजुअल सिटीजन को भी यहाँ पर क्लियर कर दिया है। हालांकि अधिकार थे, पर लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने बाकायदा केस में आकर ये सारी चीज़ें अब एक्सप्लेन कर दी कि ऐसे ऐसे है भाई साहब, अब यहाँ पर ये सारे अधिकार होंगे और आप उनको इनको हनन नहीं कर सकते।
ये कहां से निकल कर आती हैं चीजें? ये सारी चीजें आती हैं यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के दिमाग में से। सुप्रीम कोर्ट के पास में जब कोई केस लेकर जाता है तो सुप्रीम कोर्ट जो है उसको बिल्कुल नहीं एक तरीके से जैसे नहीं दही होती है उसमें जो जो रई होती है, बिलोनी होती है जो उसको बिलो देती है, पूरा छाई बना देती है, तो बिल्कुल ऐसे ही पूरे संविधान के अंदर में सर डालकर सुप्रीम कोर्ट पूरा उसको कंगालता है और फिर निकाल के लाद कर आता है कुछ ऐसी चीजें ताकि बैलेंस समाज के अंदर में बना रहे। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि किसी इंडिविजुअल जो है अपने अधिकार को इस्तेमाल कर सकता है, not only for the state, यानी कि ऐसा नहीं कि राज्य या फिर गवर्नमेंट के खिलाफ, वो उसका इस्तेमाल कर सकता है यहाँ पर बेसिकली इंडिविजुअल के खिलाफ भी, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल नॉर्म सबके लिए इक्वल है, ऐसा नहीं कि एक जगह लगेगी और दूसरी जगह नहीं लगेंगे, तो ये इसलिए यहाँ पर इसको अलाउ कर दिया गया है। रेफरेंस कहाँ से निकल कर आ रहा है? के एस पुत्तास्वामी केस, खतरनाक केस भाई साहब, बहुत जगह आप लोगों को इसका रेफरेंस देखने को मिलेगा। 2017 में इसने काया पलट के रख दी बहुत सारी चीजों की, क्योंकि इसने प्राइवेसी को फंडामेंटल राइट बना दिया आर्टिकल 21 के अंदर में। आर्टिकल 21 के अंदर में जब प्राइवेसी फंडामेंटल राइट बन गई तो सबसे बड़ी बात क्या हुई यहां पर पता है आप लोगों को? सबसे बड़ी बात यहां पर यह हुई कि जो पर्सन पैदा हो गया है उसकी प्राइवेसी उसके साथ में ही पैदा हो गई है। अब उसकी प्राइवेसी उसके साथ में पैदा हो गई तो उसका फंडामेंटल राइट बन गया है, यानी कि देश के अंदर पैदा हो गए हो तो आप लोगों की प्राइवेसी भी पैदा हो गई है। इनके छोटा सा बच्चा जो है वो उस उठते ही मतलब एक तरीके से पैदा हुआ है अभी अभी 2-4 मिनट पहले, और उठते ही बोले कि मेरे ऊपर कपड़ा उड़ाओ, ठीक है <laughs> मुझे कोई नहीं देखेगा <laughs> तो वो उसका अधिकार है, यहाँ पर वो बोल नहीं पा रहा है बेचारा, वो अलग बात है, बेचारा बच्चा जो भी होगा बेचारी वो अलग बात है, पर लेकिन ये अधिकार उसको मिल चुका है इसके पैदा होते ही, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। किसने दिया? के एस पुत्तास्वामी केस ने दिया 2017 में जब ये वर्डिक्ट आया। तो देश के अंदर संविधान के थ्रू इसको इंप्लीमेंट किया जा रहा है, ठीक है। अगर इंटरनेशनल प्रोस्पेक्टिव में आप लोग देखो तो अमेरिकन अप्रोच है यहाँ पर, यूरोपियन अप्रोच है यहाँ पर, इसी पैटर्न में यूएसए के कोर्ट ने न्यूयॉर्क टाइम्स वर्सेज जो यहाँ पर सुलिवन ये केस था, इसमें पाया गया कि डिफेमेशन का जो लॉ होता है वो अगेंस्ट स्टेट, इसी के साथ में द द न्यूयॉर्क जो टाइम्स है उसने बोला कि इनकंसिस्टेंट है विद द जो कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटी दी जा रही है freedom of speech and expression, यानी कि यहां पर भी रेफरेंस मिल रहे हैं कि उन्होंने बोला कि स्टेट के खिलाफ नहीं है ओनली, ये किसी पर्टिकुलर एंटिटी के खिलाफ भी आप लोग जाकर इसको इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहां से भी रेफरेंस पॉइंट मिल रहे हैं जो हमारे देश में अभी इंप्लीमेंट किए जा रहे हैं ये सारी चीजें, ठीक है। समझ में आ गया? कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। और इसके बाद भी अगर आप लोगों को लगता है डाउट है एक बार और सुन लेना, उसके बाद भी फिर से डाउट लगता है तो पॉलिटिकल लेक्चर और देख लेना। आर्टिकल 21 जो है बहुत ही डिटेल में और 19 जो है अलग अलग एक एक लेक्चर में एक्सप्लेन कर रखे हैं पूरा अच्छे से तसल्ली में, ठीक है। सारे कंफ्यूजन जो है वो आप लोग के दूर हो जाएंगे। जो भी आर्टिकल जो भी लेक्चर देखा करो उसके नीचे डन लिख दिया करो, क्योंकि अक्सर मैं देखता हूँ बहुत सारे बच्चे जो है रिविजन कर रहे हैं। और इंटरेस्टिंग चीज क्या होगी, जिस भी लेक्चर को आप लोग दूसरी बार तीसरी बार रिवीजन कर रहे हो ना, उसके सामने आप लोग R one R two R three या फिर रिवीजन वन रिवीजन टू लिख दिया करो, ताकि आप लोगों को भी पता रहे कितनी बार आप लोग रिवीजन कर रहे हो, ठीक है।
ये रियलिटी है। जो बच्चे रियलिटी में सीरियस होकर प्रिपरेशन कर रहे हैं ना भाई साहब, मुझे पता है, मुझे मेरे पास में सारे कमेंट एक जगह इकट्ठे आते हैं, ठीक है। इतने शानदार तरीके से रिवीजन कर रहे हैं, उन क्वेश्चनों के भी आंसर दे रहे हैं। एक बच्चे की क्लास छूट गई थी पिछले लगभग मुझे लगा शायद 9 या 10 दिन की क्लास छूटी थी। उस बच्चे ने, मैं अभी देख रहा हूँ जैसे कि ये क्लास आज की है, ठीक है, यानी कि ये क्लास आप लोगों को देखने को मिल रही है आज की, और वो 10 दिन से पहले के जो कमेंट है उनके नीचे जाके अपने आंसर दे रहा है। तो मैंने देखा यार ये तो पुराने पुरानी वीडियोस देख रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, तो उसके आंसर दे रहा है। तो इसको कहते हैं अपने काम के लिए ट्रस्ट रखना, ठीक है भाई साहब, अपने काम पर फोकस देकर चलना, कंप्लीट करना है तो करना है। अगर मेरा छुट गया किसी रीजन की वजह से, दुनिया भर की प्रॉब्लम होती है, पर लेकिन अपना टारगेट अचीव करना ही करना है। ये वाला डेडिकेशन जिस दिन आ गया ना आप लोगों के अंदर में, भाई साहब आप लोग जो है अपने मुकाम को अचीव करते हुए नजर आओगे। पर अक्सर लोग ना इग्नोर कर देते हैं, एक क्लास छुट गई क्या बिगड़ रहा है, अरे चलती रहती है क्लास ही तो है, समझ रहे हैं आप लोग। यहाँ पर आज बोला कि एक आंसर लिखना था, आज रहने देते हैं, कल तो लिखा ही था। हमने बोला था कि यार 25 क्वेश्चन एमसीक्यू के प्रैक्टिस करेंगे, आज स्किप कर देते हैं ना। आज एक्सरसाइज करनी थी, अरे छोड़ दो यार, पूरे दिन तो कर रहे थे, आज रहने देते हैं, पूरे हफ्ते कर रहे थे। मॉर्निंग में टाइम पर उठना है, अरे यार एक दिन सो लेंगे तो क्या बिगड़ जाएगा। ये जो टेंडेंसी है ना, ये जो जो अभी सारी बातें आप लोगों को बताई है, गड्ढे में डालेंगे भाई साहब आप लोगों को निकाल कर, और आप लोग खींचेगा ना कोई निकाल के आप लोगों को, तब भी नहीं आप लोग निकल पाओगे, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं जो कि आप लोग यहाँ पर सुधार सकते हैं। अपनी आदतों को सुधारो, आप लोगों की ज़िंदगी जो है वो अपने आप बदलनी स्टार्ट हो जाएंगी। आदतें ही इंसान को बनाती हैं, आदतें ही इंसान को बिगाड़ती हैं, ठीक है। एक इंटरेस्टिंग एक बात बताऊं आप लोगों को, एक बच्चे का बेसिकली इंस्टाग्राम पर जो मैसेज आया, उसने बोला कि सर मैं डिसिप्लिन नहीं हूँ, डिसिप्लिन की क्लास स्टार्ट करवा दो अलग से। <laughs> सर जितने पैसे लोगे मैं उतने पैसे दूंगा, बस मुझे एक बार डिसिप्लिन में ला दो। <laughs> मैंने कहा ये मैंने कहा ये अच्छा तरीका था। तो एक तरीके से आप लोग समझे यहाँ पर यार, ये सारी चीज़ें पैसों से नहीं <laughs> नहीं होती हैं, ये आपके अंदर से ही आएगा डेडिकेशन, ठीक है। उस चीज़ को लेकर आप लोगों के अंदर डिसिप्लिन आएगा। इसीलिए मैं मॉर्निंग में आप लोगों को बोलता हूँ, ठीक है, कि आप लोग मॉर्निंग से ही अपनी चीज़ों को अच्छे से लेकर चलो। जिस दिन मॉर्निंग में आप लोग अपने टाइम पर उठकर क्लास ये कंप्लीट कर लोगे मॉर्निंग में, उस दिन अपना दिन देखना, ठीक है। और जिस दिन आप लोग ये क्लास कंप्लीट नहीं करते हैं, मॉर्निंग में अपना दिन लेट लतीफ स्टार्ट करते हैं और फिर शाम को देखते हैं या फिर देखते नहीं है, उस दिन अपना दिन देखना। दोनों दिन के डिफरेंस को समझना आप लोग, आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। तो ये सारी चीज़ें आप लोग ये सामने ही है, बस थोड़ा सा एफर्ट डालो और रिजल्ट लेकर जाओ, कोई सोचने वाली बात ही नहीं है। तो ये सारी चीज़ें अपने हिसाब से यार आप लोग कर सकते हो, ठीक है। तो ये बात आप लोग ध्यान रखना अच्छे से, ताकि आप लोग चीज़ों को ढंग से इंप्लीमेंट कर सको, ओके। तो कंफ्यूजन नहीं है ना, अच्छे से चीज़ों को देखो। सुप्रीम कोर्ट ने जो यहाँ पर डिसीजन दिया था 2017 में ही UPSC ने क्वेश्चन पूछ लिया इसके ऊपर। इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक था, प्रीलिम्स के अंदर भी क्वेश्चन बना इसके ऊपर और यहाँ पर आंसर राइटिंग में भी बोला कि examine the scope of fundamental right in the light of the latest judgment of the Supreme Court on the right to privacy.
यानी कि निजता के अधिकार पर सर्वोच्च न्यायालय के जो जो यहाँ पर नवीनतम निर्णय के जो आलोक में मौलिक अधिकार के दायरे की जांच करो। समझ गए आप लोग? तो ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से फ्रीक्वेंटली पूछे जाते हैं। 2021 में पूछा तो गया डायरेक्ट, देखो UPSC का क्वेश्चन है, यकीन नहीं करोगे आप लोग, राइट टू प्राइवेसी जो है किस आर्टिकल के अंदर प्रोटेक्ट है, समझ रहे हैं आप लोग यहाँ पर 15, 19, 21 या फिर 19। तो यहाँ से आप लोग देखो ऐसे ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अगर ये भी गलत कर दिए तो फिर तो वो नहीं कहते कि आथू डूब कर मर जाओ, फिर तो अगर ऐसे क्वेश्चन भी गलत कर दिए तो ये समझो कि बहुत ही गलत कंडीशन में हो, फिर सोच रहे हो कि हम लोग फिर भी सिलेक्शन लेकर आएंगे तो अपने आप को धोखा दे रहे हो, क्योंकि ऐसे ऐसे तो सब सही कर कर ही आएंगे। अटकना तो वहां पर है जहां सब अटकते हैं, वहां पर अटक जाओ कोई दिक्कत नहीं है, जहां कोई नहीं अटक रहा वहां पर भी अटक गए तो फिर तो फिर से आप अपने रास्ते से भटक चुके हो। सेम क्वेश्चन 2018 में पूछा गया, 2019 वाला क्वेश्चन दिखाया, 21 वाला दिखाया, तीन साल पहले देखो सेम क्वेश्चन है, बिल्कुल ऐसा कैसे ही बोला जा रहा है right to life and the personal liberty, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा गया, बोला किस आर्टिकल में दे रखी है, right to life and personal liberty, privacy के सब्जेक्ट के बारे में बात की जा रही है, किसके अंदर में है, ये सारी बातें लिख दी उसने बाकायदा जो उस आर्टिकल में। <laughs> ये देखो मतलब UPSC ना आप लोगों के साथ में ना घुमा घुमा कर आप लोगों को गीला कर करके, वो नहीं कहते कि जैसे होली पर वो नहीं कहते गाँव में अक्सर आप लोगों ने होली खेली होगी, वो कपड़ा गीला कर करके पिटाई करते हैं। <laughs> UPSC भी आप लोगों के साथ में ऐसे ही करता है, गीला कर करके क्वेश्चन को घुमा घुमा के आप लोगों के ऊपर फेंकता है और आप लोग जो बोलते हो यार ये कैसा क्वेश्चन आ गया। थोड़ा सा दिमाग को शांत रखोगे ना, आंसर दोगे बड़े बेहतरीन तरीके से। अब बताओ इस टॉपिक के अंदर कोई कंफ्यूजन है क्या? इस टॉपिक के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन बता दी, क्या क्या पूछा गया है, क्या डिक्लेयर किया गया है, कहाँ कहाँ फंडामेंटल राइट है, क्या इसके अंदर लिखा हुआ है, कहाँ कहाँ पर रिस्ट्रिक्शन लगी है, कौन कौन से कोर्ट के रेफरेंस दिए गए हैं, कौन कौन से UPSC के द्वारा क्वेश्चन पूछे गए हैं और आंसर राइटिंग का भी क्वेश्चन आप लोगों के सामने है। अब इसके अलावा भी कोई डाउट हो तो बता दो, उसको भी दूर करेंगे। करंट के साथ में टॉपिक स्टेटिक भी हो गया, फंडामेंटल राइट, ये सारी चीजें आप लोगों की कवर हो गई। अब किसी को जाकर पढ़ा भी दोगे, किसी के साथ में डिबेट डिस्कशन, इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछेगा तो भी डाउट नहीं होगा, ठीक है। फीडबैक जरूर देना, अगर कोई डाउट हो तो पूछ लेना, उसको आगे आने वाले लेक्चर में इंप्रूव करेंगे फिर, ठीक है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। ये एक शब्द यहाँ पर लिखा हुआ है जिसको बोला गया है PAFF। The Hindu के अंदर ये आर्टिकल कवर किया गया और बोला गया है कि यहाँ पर इसको हमारी कंट्री में डिक्लेयर कर दिया गया है टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, PAFF। सीधे सीधा पाप बोल देना, पाप मतलब एक तरीके से कलंक धरती के ऊपर। <laughs> ठीक है, बात करूंगा अभी इसी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। ये काम कौन करती है? ये सौभाग्य काम जो है हमारी होम मिनिस्ट्री यानी कि अमित शाह जी के अंडर में होते हैं सारे ऐसे ऐसे काम। यानी कि अगर ऐसी कोई ऑर्गेनाइजेशन कांड करे, इससे पहले इन ऑर्गेनाइजेशन को जो है ठिकाने लगा दिया जाता है होम मिनिस्ट्री के द्वारा, तो डिक्लेयर कर दिया गया है टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन। तो पूरा इसके बारे में डिटेल में डिस्कस करूंगा, पॉलिटी के अंदर आप लोगों को यहाँ पर ये टॉपिक देखने को मिल जाएगा।
ये पर्टिकुलर एक हमारे देश में कानून है, the unlawful activity prevention act, जो कि उन्नीस सौ सड़सठ में लेकर आया गया था। रिसेंटली अभी इसके अंदर अमेंडमेंट किया गया। पहले तो किसी ऑर्गेनाइजेशन को आप लोग टेररिस्ट बोल सकते थे, पर रिसेंटली अभी बेहतरीन चीज इसके अंदर ये की गई कि अब किसी इंडिविजुअल इंसान को भी आप लोग टेररिस्ट डिक्लेयर कर सकते हो। हालांकि इसका क्रिटिसिज्म हुआ काफी ज्यादा है, पर लेकिन रियलिटी में इसकी जरूरत थी। सरकार देखिए कोई भी काम ना ऐसा नहीं करेगी कि मतलब सिटीजन को बर्बाद करने के पीछे पड़ी है। सबसे पहले सिक्योरिटी आती है। सोचो अगर एक बार को यहाँ पर हमारी army बॉर्डर से हट जाए तो पाकिस्तान क्या क्या बदतमीजी कर दे, और चाइना तो हमारी सिक्योरिटी लगे रहने के बावजूद भी बदतमीजी काट रहा है। तो दो इतने लालची इंसान जो कि जमीन के बैठे हैं हमारे पड़ोसी में, जिनसे सिक्योर रहना हमारे लिए काफी ज्यादा जरूरी है, तो उस टाइम पर ऐसे ऐसे जो इतने हथकंडे अपनाने पड़ते हैं, ठीक है। तो कानून जो है ये टेररिस्ट एक्ट या फिर यहाँ पर एक तरीके से जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन की कोई मेंबरशिप ले रहा है या फंडिंग सपोर्ट या रिक्रूटमेंट किसी भी तरीके का कर रहा है, तो उसको ये थैले में डालकर ऊपर से जो है नोट अवेलेबल का टैग लगा देते हैं कि ये <laughs> ये अब अवेलेबल नहीं है। आखिर इसके साथ में क्यों किया गया, इसने ऐसा क्या कांड किया, तो मैं आप लोगों को बताता हूँ। Unlawful activity and prevention act तो आप लोगों को याद रखना है, किस मिनिस्ट्री के अंडर में काम करता है, तो होम मिनिस्ट्री के अंडर में। ये पी एफ एफ क्या है, इंपॉर्टेंट बात देखना आप लोग यहां पर, पी ए एफ एफ इसमें क्या बोला गया है, लोगों के साथ में पीपल्स एंटी फासिस्ट फ्रंट ये है, और इसको भी डिक्लेयर किया गया इस कानून के थ्रू। क्यों? क्योंकि जैश ए मोहम्मद पाकिस्तान के अंदर में जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, इसका बच्चा बोला जा रहा था इस पी ए एफ एफ को, और हमारे देश में ये अनलॉफुल एक्टिविटी और टेररिस्ट जैसी जो एक्टिविटी जो है वो फैला रहे थे। इसी के साथ में ये यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, यहाँ पर ये जो ऑर्गेनाइजेशन है, ये ऑर्गेनाइजेशन एक माहौल जो रहता है सौहार्दपूर्ण माहौल देश के अंदर, उसको बिगाड़ने का काम यहाँ पर करते हैं, और इसकी वजह से लोगों के अंदर में खौफ फैलता है, और उसी खौफ का फायदा उठाकर फिर ये अपने जो है काम साधते हैं। अब both Indian and foreign national पे यहाँ पर ये चार्ज किए जाएंगे इस एक्ट के तहत में, अगर हमारे देश के खिलाफ कुछ भी करते हुए नजर आएंगे। जो ट्रिब्यूनल है हेड किया जाता है हाई कोर्ट के जज के द्वारा, कंट्रीब्यूट करता है सेंट्रल गवर्नमेंट को कंफर्म करने में, जो बैन किया जाए political organisation based on the evidence और जो एनालिसिस है उसमें। तो यहाँ पर एक सिस्टमेटिक वे में पूरा प्रोसीजर चलता है, ऐसे नहीं कि हवाबाजी में कुछ भी कर दिया है। किसी भी प्रोसेस, किसी भी चीज़ को इंप्लीमेंट करने के पीछे एक प्रोसीजर रहता है, तो गवर्नमेंट को भी पता है अगर वो प्रोसीजर फॉलो नहीं किया तो कल को कोई भी जाकर कोर्ट में बैठ जाएगा और खुद उनके ऊपर एक तरीके से उंगली उठाकर बोलेगा कि ऐसा क्यों कर दिया। ऐसा ही डीमोनेटाइजेशन के टाइम पर हुआ, गवर्नमेंट ने डीमोनेटाइजेशन किया, उनकी मंशा थी कि काला धन लेकर आए, पर लेकिन डीमोनेटाइजेशन का जो प्रोसीजर था ना वो बिल्कुल सटीक था, इसलिए कोर्ट ने बोला कि प्रोसीजर में कोई भी गड़बड़ नहीं है। तो मुद्दा है इंपैक्ट का कि इंपैक्ट क्या पड़ा है यहाँ पर, पॉजिटिव और नेगेटिव वो एक अलग चीज है, पर लेकिन प्रोसीजर बिल्कुल फॉलो किया गया है जो प्रोसीजर से काम होना था, तो आप लोग ये समझ सकते हैं। तो गवर्नमेंट को भी पता है, इसलिए प्रोसीजर फॉलो किया जाता है यहाँ पर। तो ये इसको बैन किया, अच्छा किया या फिर बुरा किया, आप लोग लिखिएगा गुड या फिर बैड, <laughs> बताना आप लोग ही क्या रहा है इसके बारे में, होना चाहिए था या फिर नहीं होना चाहिए था। इनको उठाकर ना ऐसी जगह डाल दो जहाँ से निकल के ना आए। वो नहीं देखिए बाहुबली मूवी, <laughs> उसका सर कट कर वो गिरता है उसमें जाके खाई में। <laughs> ऐसी जगह कहीं फेंक देना चाहिए इनको सबको उठाकर, इतनी गंदी हरकतें करते हैं लोग। चलिए जो भी है इंपॉर्टेंट टॉपिक था, याद रखिएगा कुछ, ठीक है। ये जो आर्टिकल है ये क्रिकेट प्रेमियों के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, खासकर उन लोगों के लिए भी इंपॉर्टेंट होगा जो अक्सर अपनी हॉबी जो है क्रिकेट बताते हैं, और बाकी जो ना तो क्रिकेट प्रेमी है ना हॉबी क्रिकेट बताते हैं उनके लिए इसमें बहुत ही प्यारी इन्फॉर्मेशन होगी। खासकर जो मैं आप लोगों को थोड़ा सा कुछ हिस्ट्री बताऊंगा यहाँ पर क्रिकेट से रिलेटेड, जो आप लोग चीज़ें अंडरस्टैंड कर पाएंगे। आप लोगों को पता है हमारे देश में सबसे ऊपर आप लोगों को देखने को मिलता है जैसे कि सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर आप लोग यूनियन गवर्नमेंट बोलिए, नीचे थोड़ा सा आएंगे तो स्टेट गवर्नमेंट है, और फिर नीचे आएंगे तो आप लोगों को डिस्ट्रिक्ट लेवल पर चीज़ें नजर आती हैं, ठीक है। ऐसे ही आप लोगों को यहाँ पर क्रिकेट का ये फ्रेमवर्क देखने को मिलेगा। जैसे सबसे ऊपर तो इंटरनेशनल लेवल पर जो खेली जाती हैं टीम अलग अलग देश की, फिर नेशनल लेवल पर आप लोगों को खेलते हुए नजर आते हैं, और फिर आप लोगों को यहाँ पर स्टेट लेवल और और भी कई सारे अलग अलग जो क्रिकेट क्लब हैं वो पार्टिसिपेट करते हैं। तो इस वाले लेवल को हम लोग रणजी ट्रॉफी की कैटेगरी में रखते हैं। वैसे बता दूं आप लोगों को कि हमारे देश में आज की डेट में करंटली जो रणजी ट्रॉफी में पार्टिसिपेट करने वाली टीम है वो कितनी है, अंदाज़ा लगाओ आप लोग कितनी होंगी। आप लोगों को पता है 28 तो स्टेट ही हो गए हमारे देश के अंदर में, और 8 यूनियन टेरिटरी हो गई, तो टोटल मिलाकर इनको ऐड करोगे तो 36 होनी चाहिए अगर वैसे देखा जाए तो। पर लेकिन इन रियलिटी यहाँ पर इससे भी ज़्यादा है। वो बोलोगे कैसे, बताइए। चलिए आप लोग एक बार गेस कीजिए कि कितनी होंगी, फिर मैं उसके बाद में आप लोगों को बताता हूँ। कर लिया गेस? टोटल मिलाकर आज की डेट में हमारे देश में आप लोगों को 38 देखने को मिलेगी। 38 आखिर क्यों? जैसे मैंने बताया कि आप लोग पता है कि स्टेट और यूनियन टेरिटरी मिला के 36 हो गए। अगर बात की जाए तो सारे आप लोगों को देखने को मिलेंगे, आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मतलब जो भी है आसपास में सब जगह से आप लोगों को यहाँ पर चीज़ें नजर आ जाएंगी। पर दो एक्स्ट्रा क्या है फिर यहाँ पर, वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, जो कि पैन INDIA लेवल पर आप लोगों को देखने को मिलेगी, वो है रेलवे एंड सर्विसेज। तो ये दो टीम आप लोगों को पार्टिसिपेट करती हुई यहाँ पर काफ़ी अच्छे से नजर आएगी। रणजी ट्रॉफी एक ऐसा क्रिकेट का एक फ्रेम है हमारे देश में जो आज का नहीं है, काफ़ी पुराने टाइम यानी कि काफ़ी समय पहले स्टार्ट किया गया था। लगभग अगर बात करूँ इसके बारे में तो आप लोगों को 1934-35 में इसका स्टार्ट किया गया था, यानी कि हमारा देश आज़ाद भी नहीं हुआ था जब से हम लोग यहाँ पर ये क्रिकेट खेल रहे हैं इस पर्टिकुलर रणजी के फॉर्म में। और यहाँ पर ये जो रिसेंटली अभी जो मैच हुआ था, मतलब इसका जो फाइनल अभी रिसेंटली भी देखने को मिला, ये 2020-21 का तो कोविड नाइन्टीन की वजह से नहीं हो पाया था, पर जो रिसेंट अभी आप लोगों के हाथ में जो लेटेस्ट इसका एडिशन है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा 2022-23 का। इसमें टोटल 38 टीम है जैसे मैंने बताया आप लोगों को, और मध्य प्रदेश करंट चैंपियन है, यानी कि एमपी के पास में इसका करंट टाइटल आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो भी बेसिक चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई हैं ये आप लोग याद रख सकते हैं। सबसे ज़्यादा बार अगर कोई जीता है तो वो कौन जीता है? <laughs> ये जीता है 41 टाइम्स, याद रखिएगा मुंबई, ठीक है। तो यानी कि मुंबई जो है सबसे ज़्यादा बार यहाँ पर इस पर्टिकुलर जो ट्रॉफी को जीती है। ये पर्टिकुलर ट्रॉफी जो है ये डोनेट की गई थी Bhupendra Singh the Maharaja of Patiala, कुछ मेमोरी में जो कि कुछ पर्सनैलिटी थी, इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी, जैसे कुमार श्री रणजीत सिंह, तो उनकी यादगार में आप लोग बोल सकते हैं, जो कि प्रीवियस ईयर में उनकी डेथ हुई थी, तो यहाँ पर उनकी याद में ये ट्रॉफी स्टार्ट की गई थी। तो एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि जो भी नेशनल लेवल की टीम में खेलना चाहते हैं, अगर वो रणजी में अच्छी परफॉर्मेंस दे देता है तो फिर वो नेशनल लेवल की टीम में जाकर जो है वो खेल लेता है। पर अभी इसी के बीच में एक और फ्रेम स्टार्ट किया गया जिसके बारे में आप लोगों को पता है, वो है आईपीएल यानी कि इंडियन प्रीमियर लीग। तो ये एक नया सिस्टम अभी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। यानी कि पहले जो था सिस्टम वो मैंने आप लोगों को बता दिया, अभी आईपीएल नया ऐड किया गया है। अब ना तो ये स्टेट लेवल पर है अगर देखा जाए, <laughs> ना ये अलग लेवल पर है, क्योंकि इसमें आप लोगों को स्टेट के भी प्लेयर देखने को मिलेंगे, इसमें नेशनल के प्लेयर देखने को मिलेंगे और इसमें इंटरनेशनल भी प्लेयर देखने को मिलेंगे। तो ये एक बड़ा ही एक कॉकटेल टाइप में एक सिस्टम तैयार कर दिया गया है जिसको हर एक लेवल पर प्लेयर जो हैं वो आप लोग यहाँ पर पार्टिसिपेट करते हुए पाए जाते हैं। तो मैं आप लोगों से यहाँ पर बात कर रहा हूँ रणजी ट्रॉफी के बारे में। तो 2022-23 का जो 13 दिसंबर से स्टार्ट हुआ और इसी के साथ में यहाँ पर ये जो चलने वाला है 20 फरवरी तक यहाँ पर चलने वाला है 2023 में। तो इसलिए यहाँ पर इसके बारे में मैं आप लोगों से बात करूंगा। तो ये पर्टिकुलर जो सब पर्टिकुलर सेशन है इसमें कौन जीतेगा वो सारी बातें हम लोग देखेंगे। पर फिलहाल के टाइम पर अगर आप लोग देखना चाहते हैं रणजी ट्रॉफी तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन भी जो मैंने अभी आप लोगों को बताई, उसके अलावा भी कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन जो कि आप लोगों से पूछी जाए और आप लोगों को पता होना चाहिए। फिर से मैं बोल रहा हूँ, जो भी एक तरीके से खासकर क्रिकेट को अपनी हॉबी के तौर पर लेकर चलता है वो इसके बारे में जरूर याद रखिएगा। एक शब्द आप लोगों में यहाँ पर बताना चाहता हूँ, यहाँ पर जो कि आप लोगों से अगर पूछा जाए तो आप लोग बोलोगे यार ये क्या हो गया, यहाँ पर समझ में नहीं आ रहा क्या लिखा हुआ है, इंग्लैंड और सुसेक्स। तो यहाँ पर जो रणजीत सिंह जी हैं जिनको फादर ऑफ इंडियन क्रिकेट बोला जाता है, ये दो टीम के लिए खेला करते थे, एक तो है इंग्लैंड और एक है सुसेक्स। तो इंग्लैंड तो आप लोगों को पता है कहाँ पर है, तो सुसेक्स के बारे में थोड़ा बताता हूँ। सुसेक्स जो है पर्टिकुलर एक रीजन है जो कि आप लोगों को देखने को मिलेगा, जिसको हम लोग साउथ ईस्ट इंग्लैंड के अंदर में आप लोगों को बेसिकली देखने को मिलता है, मतलब इंग्लैंड के अंदर में एक पर्टिकुलर एरिया, ठीक है। तो ये यहाँ पर उनके लिए खेला करते थे। आप लोगों को पता है कि हमारा देश जो है वो अंग्रेजों के कंट्रोल में था, तो हमारी कोई इंडिपेंडेंट टीम तो थी नहीं, आप लोगों ने देखा, इसीलिए हम लोग उनके लिए यहाँ पर खेला करते थे। डोमेस्टिक फर्स्ट क्लास क्रिकेट जो सीरीज है यहाँ पर ये रीजनल लेवल पर स्टार्ट की गई, जो कि मैंने बताया अभी यहाँ पर 1934 में महाराजा भूपेंद्र सिंह ऑफ पटियाला के द्वारा डोनेट की गई ये ट्रॉफी। बाकी जो फिलहाल के टाइम पर अगर बात करूं, जो ये मैचेस अभी यहाँ पर होंगे इसमें 141 मैच होंगे और 38 टीम जो हैं वो यहाँ पर पार्टिसिपेट करने वाली है। तो अपने ही आप में काफ़ी इंटरेस्टिंग ये सारी प्रक्रिया आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। अब कुछ बातें मैं आप लोगों से करूंगा जिससे कुछ तो इंटरेस्टिंग फैक्ट आप लोगों के सामने आएंगे और कुछ मैं आप लोगों को जान पाऊंगा कि कितने अच्छे से आप लोग क्रिकेट प्रेमी हैं जो क्रिकेट के बारे में बातें कर रहे हैं। आप लोग ये बताइए कि वुमेन क्रिकेट जो है ये अभी जो फिलहाल वुमेन क्रिकेट वर्ल्ड कप होता है, ये आप लोगों को ये बताना है कि INDIA के द्वारा क्या कभी जीता गया है।
ये आप लोगों को बताना है, ठीक है। मतलब INDIA के द्वारा क्या कभी यहाँ पर ये वुमेन क्रिकेट वर्ल्ड कप जीता गया है, यस या फिर नो, ठीक है। मेंस के बारे में तो आप लोग सब जानते हैं किस किस साल में जीता गया है, चलिए बताइए, देखता हूँ कौन कौन बताता है। एक क्वेश्चन यहाँ पर यह है, आप लोगों को ये बताना है कि जो वुमेन क्रिकेट वर्ल्ड कप होने वाला है 2025 में, वो कहाँ पर होने वाला है, ये क्वेश्चन के आंसर आप लोग बताइए। वुमेन क्रिकेट के बारे में क्यों पूछ रहा हूँ, क्योंकि मेंस क्रिकेट के बारे में आप लोगों से सब बात करते हुए मिलेंगे, क्योंकि वो इतना फेमस हो जाता है जिसकी कुछ हद नहीं है। सारे क्रिकेटर के नाम भी आप लोग बता दोगे। आप लोगों से पूछो कि मेंस क्रिकेट टीम में कितने प्लेयर हैं, उनके नाम क्या हैं, तो सबके नाम आप लोग एक एक करके बता दोगे। पर वुमेन क्रिकेट टीम के अगर मैं पूछूं कि तीन प्लेयर के नाम बता दो, तो शायद ही कोई यहाँ पर बता पाएगा। चलिए बताइए, देखता हूँ किसी के नाम क्या याद है क्या। बेसिक इन्फॉर्मेशन मैं बताता हूँ। सबसे पहले 1973 में यहाँ पर स्टार्ट की गई थी ये ट्रॉफी, खासकर वर्ल्ड कप वुमेन के लिए। जैसे अभी हम लोग, अभी जो सबसे अच्छी बात मुझे रिसेंटली देखने को मिली कि आईपीएल भी हम लोग वुमेन के लिए स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो वुमेन एम्पावरमेंट का एक अच्छा तरीका आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। <coughs> अगर क्रिकेट के फील्ड में कोई महिला जानी जाती है तो वो जा सकती है। पर अब तक सबसे जो बुरी सोचने वाली बात यहाँ पर यह है कि हम लोग जो है यहाँ पर ये जो क्रिकेट का जो वर्ल्ड कप है खासकर INDIA के अंदर में अब तक तीन बार होस्ट कर चुके हैं। यानी कि सबसे पहले हम लोगों ने इसको होस्ट किया था, वो हम लोगों ने होस्ट किया था 1978 में, ठीक है। दूसरा जो हम लोगों ने इसको होस्ट किया वो होस्ट किया था 1997 में, और तीसरा हम लोगों ने इसको होस्ट किया था बेसिकली 2013 में। याद रखिएगा चौथी बार हम लोग होस्ट करने जा रहे हैं 2025 में। पर इंपॉर्टेंट बात यह है यहाँ पर, जो कि सोचने वाली बात है कि इतना सपोर्ट यहाँ पर हमारी टीम को नहीं मिल पा रहा है कि अब तक भी हमारी टीम जो है यहाँ पर विनर होकर आई हो, यानी कि हम अब तक इसमें विनर नहीं हुए हैं। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, यानी कि एक बार भी हम लोग <coughs> जीते नहीं हैं, विनर यहाँ पर नहीं हुए हैं, ठीक है। रनर अप रहे हैं अगर बात करें यहाँ पर साउथ अफ्रीका के अंदर 2005 में हम लोग रनर अप थे, इसी के साथ में 2017 में भी हम लोग रनर अप थे। तो ये बातें हैं यहाँ पर। तो नेक्स्ट 2025 में हमारे देश में ये होगा बेसिकली, जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। एक किसी का नाम याद मत रखो, चाहे रखो, पर लेकिन एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी का नाम याद रखिएगा जरूर, जिनका नाम है झूलन गोस्वामी, ठीक है। तो झूलन गोस्वामी जी का नाम आप लोग क्यों याद रखना है, क्योंकि सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाली इस पर्टिकुलर क्रिकेट वर्ल्ड कप के अंदर में वही है, जिनके द्वारा अब तक का 43 विकेट लिए गए हैं। तो ये कम से कम आप लोगों को फैक्ट जो है वो जरूर पता होना चाहिए। अब क्रिकेट के वर्ल्ड कप के बारे में अगर मैं आप लोगों से बात करूं, क्रिकेट का वर्ल्ड कप आप लोगों को पता ही है कितनी बार हम लोग जीत चुके हैं, इसमें कोई बताने वाली बात है, कोई दो राय है कि ये पता है कि नहीं पता है? <laughs> पता ही होगा ना ये तो, या नहीं पता है बताइए। चलिए, पता है कितनी बार जीते हैं, कौन कौन से साल में जीते हैं, आप लोग ये बताइए। सबसे इंटरेस्टिंग जो फैक्ट है यहाँ पर कि यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, हम लोग की जो परफॉर्मेंस है इस पर्टिकुलर एरिया में काफ़ी अच्छी रही है एज कंपेयर टू अगर आप लोग देखोगे।
अभी यहाँ पर 2023 के बारे में जब मैं आप लोगों से बात करूं तो 2023 में INDIA के अंदर में आप लोगों को यहाँ पर ये बेसिकली वर्ल्ड कप आप लोगों को होता हुआ नजर आएगा, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर दोनों ही अगर देखें यहाँ पर वुमेन वाला भी और ये वाला भी, तो क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। तो ये ऐसे क्वेश्चन है जो कि आप लोगों को पता है कि पूछे जा सकते हैं। तो 23 में तो अभी यहाँ पर जो होगा वो किसका होगा, वो मेंस का वर्ल्ड कप होगा, ठीक है। क्या बोला मैंने, जो मेंस वाला 23 में होने वाला है। तो इसलिए अपनी तैयारी अच्छे से रखना, पढ़ाई वढ़ाई, ठीक है। फिर बोलोगे बहुत सारी चीज़ें छूट गई हैं। <laughs> तो 23 में अभी यहाँ पर होने वाला है। इसी के साथ में जो 25 में होगा फिर वुमेन वाला वर्ल्ड कप आप लोगों को देखने को मिलेगा। ड्यूरेशन जो होगा इस साल के एंड में होगा, लगभग अक्टूबर नवंबर में आप लोगों को यहाँ पर ही देखने को मिलेगा। और ये इसका तेरह <coughs> थर्टींथ संस्करण है, यानी कि तेरहवां संस्करण आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये कुछ बेसिक ऐसी इन्फॉर्मेशन थी जो मुझे लगता है कि आप लोगों को पता होनी चाहिए अगर आप लोग क्रिकेट प्रेमी हो। जैसे कि अगर आप लोग कई बार देखते हैं कि कई सारी और भी ट्रॉफी हैं क्रिकेट से रिलेटेड डायरेक्ट जो पूछ ली जाती है मैच करने के लिए, जैसे दिलीप ट्रॉफी है यहाँ पर, domestic first class cricket competition India के अंदर में जो फर्स्ट एडिशन इसका nineteen nineteen sixty one sixty two में देखने को मिला। विजय हजारे ट्रॉफी है, डोमेस्टिक कॉम्पिटिशन है। देवधर ट्रॉफी आप लोगों को देखने को मिलेगी, ये भी यहाँ पर एक तरीके से 1973-74 में खेली गई डोमेस्टिक जो 50 ओवर का कॉम्पिटिशन है। ईरानी कप इंटरेस्टिंग है, याद रखिएगा, ये भी क्रिकेट के साथ में ही आप लोगों को कनेक्टेड नजर आएगा, जो कि बीसी बीसीसीआई <coughs> के द्वारा देखने को मिलता है और जेड आर ईरानी के नाम पर इसका नाम रखा गया है। सैयद जो मुश्ताक अली ट्रॉफी आप लोगों को देखने को मिलेगी, तो इसका एडिशन 2008-9 में आप लोगों को देखने को मिला। ये टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है यहाँ पर। तो ये वो बेसिकली ट्रॉफी है जो कि क्रिकेट के साथ में कनेक्टेड है, जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए कम से कम थोड़ा सा, ठीक है। जिसको ये लगता है कि इस टॉपिक से क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, तो 2021 में क्वेश्चन पूछा गया और जो अच्छा क्रिकेट प्रेमी होगा वही आंसर यहाँ पर दे पाएगा, ठीक है। तो आंसर आप लोग दीजिए यहाँ पर। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे कि अगर आप लोग नहीं कई सारे ऐसे क्वेश्चन जो बन जाते हैं यार वाओ ये तो क्वेश्चन मेरे लिए ही बना हुआ है, ठीक है, तो उनके लिए तो अच्छा होगा, खासकर जो क्रिकेट में इंटरेस्ट रखते हैं, पर जिनको इंटरेस्ट नहीं है उनके लिए टफ पड़ जाते हैं ऐसे question. The finalist were decided by the number of matches they won. तो आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट जो बेसिकली उसके बारे में बात की जा रही है यहाँ पर, ये चैंपियनशिप के बारे में। दूसरा बोला है कि न्यूजीलैंड जो है वो रैंक था ahead of England because it won more matches than the England. तो काफी डिफरेंट सा क्वेश्चन पूछा गया, इसके बारे में कुछ बातें करूंगा अभी आप लोग समझ पाओगे। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, one only, two only, both one and two, neither one, no two. सही आंसर आप लोगों को बताना है, देखता हूं कौन सही आंसर बताता है, ठीक है। तो सही आंसर है डी, जी हाँ बिल्कुल सही, कोई सा भी क्वेश्चन सही आंसर सही नहीं है। फाइनलिस्ट जो है आईसीसी जो वर्ल्ड टेस्ट जो चैंपियनशिप है उसमें डिसाइड किए गए परसेंटेज ऑफ पॉइंट्स जो अर्न करते हैं, नोट बाय द मैच जो उनके द्वारा जीते जाते हैं। दूसरे यहाँ पर जो न्यूजीलैंड है वो लेस मैच जीता इंग्लैंड से, but won more points to enter the final. तो ऐसे आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। तो डिफरेंट सा कुछ होगा ना उसके ऊपर क्वेश्चन बनेगा, ना कि रेगुलर कि हाँ ठीक है ये टी ट्वेंटी हो गया, वो ये हो गया, पचास, वो तो पूछेंगे नहीं कि जो वर्ल्ड क्रिकेट वर्ल्ड कप होता है वो कितने मैच का होता है, कितने साल में खेला जाता है, ऐसे थोड़ा ना कोई, कोई क्वेश्चन पूछेगा। आईपीएल के बारे में मैंने बहुत कुछ आप लोगों से डिस्कस किया था, तो वहां से बैकग्राउंड से कोई क्वेश्चन आप लोगों का बन सकता है, ठीक है।
कैसा लगा टॉपिक? कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज मिली क्रिकेट के बारे में? अब क्रिकेट किसी को पढ़ा पाओगे थोड़ा बहुत? <laughs> तो ये बताइए सबसे फेवरेट क्रिकेटर कौन है आप लोगों का? देखता हूँ कौन आप लोग बताते हैं। इंडियन होना चाहिए, ठीक है, ये ध्यान रखना। दोस्तों इस आर्टिकल को लेकर मैं आप लोगों को उड़ीसा लेकर चलता हूँ ताकि अच्छे से आप लोग ग्राउंड लेवल की सिचुएशन समझ पाए इस आर्टिकल के बारे में। अगर आप लोग अपनी कंट्री में बे ऑफ बंगाल वाली साइड यानी कि ईस्टर्न साइड में जाकर देखोगे तो उड़ीसा राज्य आप लोगों को यहाँ पर नजर आएगा। उड़ीसा राज्य अभी रिसेंटली इसलिए न्यूज़ में है क्योंकि उड़ीसा हाई कोर्ट के द्वारा Orissa state pollution control board को कंडक्ट किया है कि फ्रेश हियरिंग सुनी जाए यहाँ पर, जो कि यहाँ पर एक पर्टिकुलर एरिया के अंदर में क्या किया जा रहा है, बॉक्साइट माइनिंग की जा रही है, ठीक है। और माइनिंग मतलब वहाँ से खोद पीट कर खनन करना, एक तरीके से सामान निकालना। और ये पर्टिकुलर जो एरिया है यहाँ पर, ये आप लोगों को बेसिकली एक काफ़ी इंपॉर्टेंट एरिया है, यहाँ पर लोकल लोगों का विश्वास भी है। पर लेकिन एक काफ़ी इंटरेस्टिंग फैक्ट जो मुझे सुनकर काफ़ी मतलब हंसी भी आई, मतलब कितनी बदतमीजी काटती है कई बार ये कंपनी, इनको लगता है कि सब बेवकूफ़ बैठे हैं, बस यही एक समझदार इंसान है, ऐसी बदतमीजी यहाँ पर की गई। तो इसके चलते यहाँ पर अगर मैं आप लोगों से बात करूँ, पर्टिकुलर जो एरिया है यहाँ पर ये है बेसिकली माली पर्वत। तो माली पर्वत वाला एरिया देखने को मिलेगी बा, बा, जो बॉक्साइट माइनिंग की है। और ये जो यहाँ पर कोरापुट डिस्ट्रिक्ट है उसके अंदर में ये सारी सिचुएशन आप लोगों को देखने को मिलेगी उड़ीसा के अंदर में। अभी मैं आप लोगों को पहले मुद्दा समझाता हूँ। <laughs> आप लोग सुनकर हंसेंगे और ये बोलेंगे कि मतलब ऐसा इतना अच्छा सोच कैसे लेते हैं ये लोग, ठीक है, वो वाली फीलिंग आएगी। 2007 से लेके चलते हैं, थोड़ा सा पीछे जाऊंगा ताकि आप लोग चीज़ों को अच्छे से अंडरस्टैंड कर सकें। हिंदालको एक काफ़ी बड़ी कंपनी है, शायद आप लोगों ने इसका नाम भी सुना होगा। एक माइनिंग को लीज पर लेती है माली पर्वत वाले एरिया में, ठीक है। उसके चलते कंपनी जो है इन्वायरमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट करवाती है। इन्वायरमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट क्या होता है कि हम लोग जो यहाँ पर जो भी प्रोडक्ट निकालेंगे उसका इस एरिया पर कोई नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, और यहाँ पर कितने सारे लोग रहते हैं, कैसा यहाँ पर पानी का लेवल है, वो सारी चीज़ें भी इसके अंदर बताई जाती है, ताकि अगर कल को चलकर उसके जो पैरामीटर है उनमें चेंज आए तो पता चले कि यहाँ पर इसने हरकतें की है जिसकी वजह से बदतमीजी देखने को मिल रही है। इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि कंपनी के द्वारा जब इन्वायरमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट यहाँ पर कंडक्ट कराया गया तो उसने बोला कि यहाँ पर कोई भी वाटर बॉडीज़ नहीं है, यानी कि ना तो यहाँ पर कोई झील है, कोई लेक वगैरह कुछ नहीं है यहाँ पर बिल्कुल। <laughs> ठीक है। पर लेकिन जब एक्चुअल में कंडक्ट कराया गया एक सर्वे ग्राउंड लेवल पर तो 36 यहाँ पर पेरेनियल जो स्टीम वाटर बॉडी आप लोगों को देखने को मिली इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर में। समझ रहे हो आप लोग उनकी बदतमीजी, मतलब कहने का यह कि सामने वाले को झूठ बहका के फुसला के कि हाँ ठीक है ऐसा कुछ नहीं है, अपना एक बार क्लियरेंस ले लो। उसके बाद भी यहाँ पर चीज़ें चलती रही। पर लेकिन प्रफुल्ल बिल्लोरे का नाम सुना होगा आप लोगों ने, एमबीए चाय वाले, ठीक है। <laughs> तो एमबीए चाय वाले नहीं यहाँ पर, इनका नाम आप लोग याद रखते हैं, इनका नाम है यहाँ पर प्रफुल्ल समनंतरा, ठीक है। तो यहाँ पर ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, ये एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि एक जो ऐसी पर्सनैलिटी है जो इस एरिया में काफ़ी अवेयरनेस लेकर आ रही है। 2017 में इनको गोल्डन प्राइज भी मिला था, ठीक है। तो गोल्डन प्राइज मिला था यहाँ पर इन्वायरमेंट के फील्ड में काम करने के लिए, तो इसलिए आप लोग इनके बारे में याद रखिएगा। तो इनके द्वारा कई सारी मुहिम यहाँ पर चलाई गई जिसके चलते लोग जो हैं वो जागरूक हुए पर्यावरण के बारे में, और इनके द्वारा बोला गया कि कंपनी फेल हो चुकी है क्योंकि कंपनी का जो लाइसेंस था वो एक्सपायर हो गया, उसको रिन्यू नहीं करवा रही है, और जिस तरीके से क्लियरेंस लिया गया वो तो एक तो ढंग के क्लियरेंस लिया नहीं गया, सबसे पहली बात तो ये झूठ मूठ बोल के क्लियरेंस लिया गया, ठीक है। और जो लिया था वो भी एक तरीके से एक्सपायर हो चुका है 2011 में। फिर भी 2012 से लेके 2014 तक तो कंपनी जो है वो एक तरीके से कंपनी अपनी इलीगल माइनिंग करती रही, मतलब एक तरीके से ना कंडीशन खराब हो रखी है, वहाँ पर एक्सपायर हो चुकी है चीज़ें, फिर भी भाइयों की माइनिंग नहीं रुक रही है, माइनिंग जो है वो कॉन्टिन्यूसली चल रही है। तो आप लोग समझ सकते हैं इसके। तो यहाँ पर तीन पब्लिक हियरिंग की गई यहाँ पर उड़ीसा का जो पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है, पर फिर भी कोई रिजल्ट यहाँ पर नहीं आया। तीस से ज़्यादा जो गांव के लोग हैं अब वो इकट्ठा हुए और वो हाई कोर्ट में जाकर पहुंचते हैं और वहाँ पर जाकर बोलते हैं कि जहाँ पर ये खुदाई चल रही है वहाँ पर हमारी पाकुली देवी और इसी के साथ में पाटकांडा जो निवास करते हैं, यानी कि एक तरीके से पवित्र स्थान है, इससे आगे अब यहाँ पर कोई खुदाई नहीं होनी चाहिए। तो अब मुद्दा यहाँ पर इन्वायरमेंट के साथ साथ में लोगों की आस्था का भी बन गया, ऐसा आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। तो ये काफ़ी एक इंपॉर्टेंट चीज़ यार मुझे लगी कि एक तरीके से सबको बेवकूफ़ समझा जाता है, कई बार ऐसा देखने को मिलता है, मतलब अपना खुदाई की जा रही है, वहाँ पर चीज़ें की जा रही हैं ना, उसमें प्रॉपर एक सिस्टमेटिक में चीज़ें फॉलो की जाती हैं। और आप लोगों को बता दूं ये मैक्सिमम जगह आप लोगों को चीज़ देखने को मिलेगी, क्योंकि इन्वायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट एक ऐसा प्रोसीजर है जो कि दूध का दूध और पानी का पानी करता है जब कोई प्रोजेक्ट लगाने की बात करते हैं। अभी गवर्नमेंट ने भी यहाँ पर कुछ अपने काम, कुछ अपने काले कारनामे करे। यहाँ पर काले कारनामे क्यों बोल रहा हूँ, इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि उसके लिए सबसे ज़्यादा प्रोटेस्ट होता है देश के अंदर में। उन्होंने क्या बोला कि पहले तुम अपनी कोई भी अगर प्रोजेक्ट लगाना चाहते हो प्रोजेक्ट लगा लो <coughs> और उसके बाद में असेसमेंट करा लेंगे। ऐसी भी चीज़ें यहाँ पर निकल कर आई थी। उसमें जो पर्टिकुलर एरिया में जो गांव के खासकर जो लोकल एरिया है उनका पार्टिसिपेशन भी नहीं होना चाहिए जब असेसमेंट कराएं, ऐसी बातें निकल कर आई। तो इसलिए यहाँ पर उसके खिलाफ बहुत बड़े प्रोटेस्ट हुए, तो इसके चलते भी ये चीज़ें न्यूज़ में आ गई थी। इन्वायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट का मतलब यही होता है कि प्रॉपर चीज़ों को एनालाइज करो, स्टडी करो, मॉनिटर करो और देखो कि किस तरीके से क्या क्या चीज़ें चल रही हैं, और उसके बाद में आप लोग डिसीजन लो यहाँ पर ये सारी चीज़ें चेक करने के बाद में, और फिर देखो कि ये फैक्ट्री यहाँ पर लगनी चाहिए नहीं लगनी चाहिए। थोड़ा सा समझाता हूँ अच्छे से। मान लीजिए आप लोगों को UPSC की प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है, ठीक है, तो आप लोगों को ये जानना है कि क्या हम इस पेपर को कितने लंबे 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 कितने लंबे समय में हम लोग क्लियर कर सकते हैं। तो सबसे आसान तरीका, किसी को भी अगर UPSC की प्रिपरेशन करनी है, सबसे पहले उसके सामने UPSC का सिलेबस रख दो कि ये है सिलेबस, और उसको दो दस दिन कि ये सिलेबस दस दिन में बस पढ़ना है, ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना है, और इसकी जो टर्म्स इसके अंदर लिखी हुई है उसको इंटरनेट पर जाकर सर्च करना है, ठीक है। तो अंडरस्टैंडिंग देखना किस तरीके की डेवलप होती है। जब ये काम हो जाए उसको दस दिन और दो, दस दिन दो उसको बेसिकली पुराने क्वेश्चन पेपर देखने के लिए। पुराने क्वेश्चन पेपर में से गो थ्रू हो जाओ, ऐसा नहीं कि तुमको रटने हैं उनको सोल्व करना है, नहीं, बस देखने हैं, ठीक है।
इसी के साथ में प्रीलिम्स के हो गए, फिर मेंस के क्वेश्चन देखने के लिए दो। तो टोटल मिलाकर एक इंसान को एक सिस्टमेटिक वे में अगर चीज़ें अंडरस्टैंड करनी है और दिख रहा है कि मतलब ये कि पता नहीं यार UPSC की तैयारी करूँ कि ना करूँ, ठीक है, तो अपने आप को एक टाइम दो, एक चीज़ों को एनालिसिस करो और उसके बाद में ये मैंने उसके लिए बताया कि जो बिल्कुल ही एक तरीके से रॉ मटेरियल है जिसको UPSC की फुल फॉर्म भी नहीं पता है, ठीक है, आप लोगों को तो पता है ना, है? <laughs> मजाक कर रहा था, आपको तो पता ही सबको, ठीक है, union public service commission, okay. तो यहाँ पर इसको अनप्रेडिक्टेबल सर्विस कमीशन भी बोलते हैं क्योंकि ये कभी प्रेडिक्ट नहीं कर पाते, कभी कैसा हो तो कभी कैसा हो, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग बॉक्साइट के बारे में कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन जानेंगे जो कि स्टेटिक पोर्शन होगा। जैसे कि बॉक्साइट है क्या एक्चुअल में, अगर आप लोगों से पूछें तो बॉक्साइट क्या है, ये एक बेसिकली और है ऑफ एल्यूमिनियम, यानी कि एक तरीके से रॉ मटेरियल है जो एल्यूमिनियम का, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं, जिसके अंदर में एल्यूमिनियम ऑक्साइड पाया जाता है। तो पहली तो एक ये फैक्ट है कि ये एल्यूमिनियम के साथ में कनेक्टेड है। दूसरा, हमारे देश में अगर आप लोग देखोगे इसके जो डिपॉजिट हैं वे ओकर होते हैं कैपिंग हिली और plateau area, except in coastal area Gujarat और गोवा, दो को छोड़कर आप लोगों को मैक्सिमम जगह जो है इसके कुछ ना कुछ पोर्शन जो है वो पाते हुए यहाँ पर नजर आएंगे, ठीक है। तो कई बार ना ऑप्शन में दे दिया जाता है, तो दो तट को छोड़कर गोवा और गुजरात को मैक्सिमम और जगह आप लोगों को यहाँ पर बॉक्साइट जो है वो काफी लार्ज स्केल पर यहाँ पर देखने को मिलता है, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है, ठीक है। तो ये एक बेसिक चीज है जो कि आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। पर अगर आप लोग मैप में यहाँ पर देखोगे, आप लोग बोलोगे सर गुजरात में तो पाया जा रहा है और यहाँ पर भी बेसिकली गोवा के अंदर भी पाया जा रहा है। तो एक टर्म यहाँ पर आप लोग याद रखिएगा, मैं जो बात कर रहा हूँ यहाँ पर जो लेटेराइट है उसके बारे में बात कर रहा हूँ। लेटेराइट क्या होता है, जिसमें मिट्टी पाई जाती है, आयरन और इसी के साथ में एल्यूमिनियम, वो जो मिक्सचर पाया जाता है उसके बारे में मैं यहाँ पर आप लोगों से बात कर रहा हूँ। तो ये पर्टिकुलर चीज जो है इसके बारे में आप लोग यहाँ पर याद रखते हैं। वैसे बॉक्साइट की जो प्रोविंस है उसमें आप लोग देखते हैं सबसे ज़्यादा ईस्टर्न घाट में है, वेस्टर्न घाट में आप लोगों को देखने को मिलेगी गुजरात, सेंट्रल INDIA और ये पर्टिकुलर रीजन जो मैप में आप लोगों को दिखाई दे रहा है। तो इसके बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन इस स्लाइड में आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। एक टर्म यहाँ पर लिखी हुई है जिसको बोला गया है बेयर प्रोसीजर। तो ये काफी इंटरेस्टिंग है, एक अलग से क्वेश्चन पूछ लेंगे कि बताओ यार बेयर प्रोसीजर क्या है, तो कह देना कि यार ऐसा तो कुछ बड़ी चीज है नहीं, पर हाँ ये एक ऐसा प्रक्रिया है जिसमें बॉक्साइट से हम लोग एल्यूमिनियम बनाते हैं। तो बेयर प्रोसीजर अगर लिखे तो बॉक्साइट से एल्यूमिनियम बनाने का जो तरीका <coughs> जो तरीका है, जो प्रक्रिया है, उसको बेयर प्रोसीजर बोलते हैं। जैसे मैंने बोला यहाँ पर एल्यूमिनियम ऑक्साइड, तो इसका मतलब क्या है कि एल्यूमिनियम जो है उसका ऑक्साइड है, तो इसमें से एल्यूमिनियम जो है वो निकालकर अलग किया जाएगा। तो एक तरीके से प्योर करने वाला प्रोसीजर है, ऐसा आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं, ठीक है। रिजर्व कहाँ पर है, जैसे गुनिया हो गया, Australia, Vietnam, Brazil, Jamaica, Indonesia, China, काफी लार्ज स्केल पर देखने को मिलते हैं। पर सबसे ज्यादा है अगर 25 और यहाँ पर हो गया 45, अगर मोटे मोटे तौर पर नहीं एक तरीके से कि हाँ सबसे ज्यादा कहाँ पर पाया जाता है, तो दुनिया का अगर बोले 50% के करीब तो ऑस्ट्रेलिया और गुनिया में पाया जाता है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। बाकी ऑस्ट्रेलिया मेन प्रोड्यूसर है फॉलोड बाय चाइना और गुनिया, ब्राजील और INDIA, ये प्रोड्यूस करने वाले हैं। रिजर्व का मतलब है कि जहां पर है, मतलब जमीन के अंदर धसा पड़ा है, और प्रोड्यूस करने वाले हैं जो निकाल रहे हैं, ऑलरेडी यूज कर रहे हैं। तो ये कंफ्यूजन में मत आना आप लोग यहाँ पर, ठीक है। अदर देश के अंदर जाएं अगर हम लोग, रिजर्व कहां कहां पर है? उड़ीसा में है, आंध्र प्रदेश में सबसे ज्यादा है और गुजरात में। पर लेकिन प्रोड्यूसर कौन है? उड़ीसा और गुजरात और झारखंड। तो ये कई बार कंफ्यूजिंग में आप लोगों से क्वेश्चन बन जाते हैं, तो इसीलिए इनको मैंने प्रॉपर आप लोगों के लिए यहाँ पर बेसिकली लिस्ट वाइज दे दिया है, ताकि रिवीजन जब आप लोग करोगे तो माइंड में कंफ्यूजन नहीं आएगा। जो क्वेश्चन मैं आप लोगों से यहाँ पर डिस्कस करने जा रहा हूँ, क्वेश्चन तो बहाना है, इसके थ्रू एक टॉपिक कंप्लीट कराना है जो कि आप लोग यहाँ पर समझ पाएंगे, यानी कि इसके अंदर में एक पूरा एक टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा, जो कि आप लोगों से कई बार पूछा जाता है कि मेजर और जो माइनर मिनरल है उनके बारे में, मतलब जो प्रमुख जो यहाँ पर खनिज हैं उनके बारे में आप लोगों से क्वेश्चन बनते हैं। पहला यहाँ पर यह है बेटोनाइट, दूसरा है यहाँ पर क्रोमाइट, तीसरा है यहाँ पर काइनाइट और चौथा है यहाँ पर सिलेमाइट। तो बोला गया कि कौन से मेजर मिनरल हैं, UPSC ने 2020 में क्वेश्चन पूछ लिया। तो मैं लिस्ट दूंगा आप लोगों को, जो कि जिसके दो, दो तीन बार गो थ्रू होंगे तो आप लोग चीजें याद रखेंगे। फिर एक दो या फिर चौथा या फिर वन और थ्री या फिर टू थ्री फोर, सही आंसर क्या है? सही आंसर यहाँ पर डी। थोड़ा सा आप लोग यहाँ पर देखते हैं जो मेजर मिनरल है उसके अंदर में कौन कौन सी कैटेगरी यहाँ पर दे रखी है, पूरी लिस्ट है, और माइनर मिनरल के अंदर ये पूरी लिस्ट आप लोगों को देखने को मिलती है, ठीक है। और ये नेशनल अकाउंटिंग स्टेटिस्टिक्स के द्वारा जो यहाँ पर ये क्लासिफिकेशन किया गया उसके बेस पर ये क्लासिफिकेशन आप लोगों के सामने है। आप लोगों को देख कर लग रहा होगा यार कितना सारा सामान है, रटना है, पढ़ना है, ऐसा नहीं करना है। बेसिकली होता क्या है, जब आप लोग प्रैक्टिस करना स्टार्ट करते हो और इनमें को दो तीन बार गो थ्रू हो जाओगे तो कुछ कुछ चीज़ें आप लोगों को याद रहनी स्टार्ट हो जाएंगी और उसके बेस पर आप लोग चीज़ों का अंदाज़ा लगाना सीख जाओगे। तो प्रैक्टिस का मतलब ही तो ये होता है। एक आप लोगों को स्टोरी सुनाता हूँ मैं। एक पर्टिकुलर बहुत बड़े डायरेक्टर थे, तो वहाँ पर एक हीरो था, एक पर्टिकुलर टॉक शो था, उसको मैं सुन रहा था। तो उसमें डायरेक्टर जो है वो हीरो से बोलता है कि सर आप इतने बड़े डायरेक्टर हैं, तो ये जो मूवी है वो आप लोगों की जो आने वाली है ये कैसी रहेगी, मतलब ये एक अच्छी मूवी जाएगी एक तरीके से या फिर ये कोई अच्छा काम नहीं करेगी। तो डायरेक्टर ये बोलता है कि अगर मुझे पता होता कि कौन सी मूवी अच्छी जाएगी कौन सी बुरी जाएगी तो मैं बुरी मूवी बनाता ही क्यों, मैं सारी अच्छी अच्छी बनाता। यानी कि कोई भी जब काम कर रहा होता है उसको ये समझ में नहीं आता है कि ये अच्छा होगा या फिर बुरा होगा, पर हाँ अगर कोई शिद्दत से काम कर रहा है पूरा दिल लगाकर तो उसके मैक्सिमम चांसेस हो जाते हैं कि वो अच्छा ही होगा। ऐसी आप लोगों की प्रिपरेशन है, शिद्दत से करोगे तो रिजल्ट अच्छा ही अच्छा आएगा, ठीक है। तो इसलिए पूरी जी जान लगा दो, बाकी ऊपर वाले के ऊपर छोड़ दो, उसने भी कुछ सोचा होगा आप लोगों के लिए, और ये चीज़ हमेशा आप लोग जिंदगी में इंप्लीमेंट कर सकते हैं, इससे टेंशन भी कम होगी। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है इन्वायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट के बारे में। बोला गया कि ये डिफाइन किया गया है स्टडी फॉर जो भी प्रेडिक्ट करना कि किस तरीके से इफेक्ट पड़ सकता है इन्वायरमेंट के ऊपर, इसके थ्रू हम लोग चेक करते हैं। दूसरा क्या बोला गया, दूसरा यहां पर यह बोला गया कि ये एक स्टैट्यूटरी अंडर किसके अंदर प्रोविजन है, इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट जो 1986 का है उसके अंदर आप लोगों को प्रोविजन देखने को मिलेगा। इनकरेक्ट बताना है, only one, only two, both या फिर नन। तो कौन सा आंसर यहां पर सही है?
आंसर इनकरेक्ट बताना है, याद रखिएगा। वैसे सही पूछता करेक्ट तो आंसर क्या होता, आंसर होता सी, पर लेकिन भाई ने तो उल्टा पूछ लिया, इनकरेक्ट पूछ लिया, तो इसलिए हम लोग आंसर बोलेंगे डी। ठीक है, सारी एक्सप्लेनेशन है आप लोगों के सामने, कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। एक और छोटा सा ये बॉक्साइट के बारे में क्वेश्चन हो जाएगा तो पूरा टॉपिक आप लोगों का क्वेश्चन के थ्रू भी अब कंप्लीट हो जाएगा। वैसे तो कंप्लीट कर ही लिया है, अब क्वेश्चन के थ्रू भी कंप्लीट हो जाएगा। बोला गया कि ये एक आयरन ओर है, ये बेसिकली एक एल्यूमिनियम जो बेसिकली ओर है, यानी कि एल्यूमिनियम का बेसिक पदार्थ है। बोला जा रहा है कि 2015 के डेटा के हिसाब से 1/4 रिजर्व जो है बॉक्साइट का वो गुनिया के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये बोला गया। ठीक है, तो पहला बेसिकली गुनी एक से गिनी बोल सकते हैं आप लोग यहाँ पर। ठीक है, उड़ीसा जो है वो हाफ ऑफ टोटल रिजर्व आप लोगों को देखने को मिलता है। ऑस्ट्रेलिया हाईएस्ट प्रोड्यूसर है वर्ल्ड में, और उड़ीसा जो है वो 2/3 है टोटल जो भी प्रोडक्शन देखने को मिलता है। ठीक है, सही आंसर क्या है, ओनली वन, ओनली टू, थ्री या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो यहां से अगर आप लोग देखते हैं ढंग से तो आप लोग चीजों को समझ पाएंगे कि सही आंसर क्या है, तो यहां से आप लोग समझ सकते हैं। ठीक है, तो बेसिक क्या है यहाँ पर, तो डी है, सारी की सारी स्टेटमेंट सही है। कौन कौन से मेजर रिजर्व हैं, कौन से प्रोड्यूसर हैं, कोई भी कंफ्यूजन आप लोगों को इससे रिलेटेड नहीं होना चाहिए। ये याद रखने के लिए है, अगर आप लोग किसी पर्टिकुलर स्टेट से आते हैं तो स्टेट पीसीएस के अंदर ये क्वेश्चन बड़ी फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं। ठीक है, आई होप कि माइंड में क्लैरिटी आ गई होगी। तो टॉपिक हो गया तैयार पूरा अच्छे से, समझ में आ गया क्या क्या था पूरा फंडा, कि मुद्दा क्या था, किस लिए यहाँ पर उड़ीसा के अंदर में ये चीजें चल रही थी और क्या क्या चीजें हैं, सारी आप लोगों को एक एक समझा दी। कोई भी अब आप लोगों के माइंड में इसको लेकर कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अगर कंफ्यूजन होगा तो उसको दूर करना है आप लोगों को। ठीक है, तो बेसिक चीजें एक एक बता दी आप लोगों को, मैप के थ्रू भी आप लोगों को समझा दी, UPSC ने क्वेश्चन पूछा और कुछ क्वेश्चन आप लोगों के लिए भी बना दिए। ठीक है, तो आई होप की क्लैरिटी आई होगी, डाउट नहीं होना चाहिए। और ये बॉक्साइट वाली जो बेसिक चीजें बताई हैं मैंने, ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि स्टैटिक पोर्शन है। ओके, तो समझिएगा इसको जरूर अच्छे से। दोस्तों, किसानों की इनकम को जब डबल करने की बात की गई तो सरकार ने बोला कि 2022 तक किसानों की इनकम को हम लोग डबल कर देंगे, यानी कि उनकी जो इनकम है उसकी डबल हो जाएगी 2022 तक का। तो यहाँ पर एक पर्टिकुलर आर्टिकल में जब मैंने ये चीज़ें पढ़ाई तो यहाँ पर एक बच्चा बोला कि सर 2022 तो चला गया, तो यहाँ पर इनकम तो डबल हुई नहीं, ऐसे कैसे चलेगा। तो देखो यार, ये मुझे एक डायलॉग याद आया फिर वहाँ पर कि सिलेक्शन नहीं हुआ ये अलग बात है, हम लोग ट्राई भी ना करें यार ये गलत बात है। मतलब कहने का ये हो गया कि देखो हमारा देश बहुत बड़ा है, बहुत ही डाइवर्स कंट्री है, तो कोई भी स्कीम अगर चलाई गई इसका ये कतई मतलब नहीं है कि वो उसी टाइम पर उसको अचीव कर लेगी। कोई ना कोई प्रोग्रेस आप लोगों को देखने को मिलेगी। बहुत सारी सरकार की स्कीम चलाएगी, जिसमें गोवर्धन नाम की भी एक स्कीम आप लोगों को देखने को मिली, कई सारे रिवोल्यूशन चलाए गए जिनके बारे में मैं आगे आर्टिकल्स के बारे में बात करूंगा। आप लोगों को पॉजिटिव साइड देखनी है कि प्रोग्रेस क्या है और उसी प्रोग्रेस को आप लोगों को रिप्रेजेंट करना है। जब भी कोई आंसर लिखेंगे आप लोग कहीं इंटरव्यू में जाकर बैठ रहे हैं तो ये बात हमेशा ध्यान रखिएगा।
सरकार को क्रिटिसाइज करना आप लोगों का काम नहीं है, पर फिर भी अगर आप लोगों का मन कर रहा है किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर क्रिटिसाइज करना है तो आप लोगों के पास में कोई बेटर सॉल्यूशन उसका होना चाहिए। यानी कि आप लोग आंसर राइटिंग में जब बोलो सरकार की ये पॉजिटिव चीज़ है और ये नेगेटिव चीज़ है, तो आप लोगों को बताना है यहाँ पर <coughs> कि इंप्रूव कहाँ कहाँ पर किया जा सकता है। तो वो एक तरीके से आप लोगों का सजेशन होगा जो कि एक तरीके से पॉजिटिव यानी कहते हैं क्रिटिकल एनालिसिस करना, ठीक है, तो वो आप लोगों को वहाँ पर करना है। तो ये बात हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। अभी मैं ऐसे ही एक टॉपिक के बारे में बात करूंगा जिसको बोलते हैं बी कीपिंग। मतलब नॉर्मल साधारण भाषा में बोलो तो भाई साहब मधुमक्खी पालनी है, उसमें से शहद निकालना है और वो ले जाकर बेचना है। तो इस शहद को बेचने से यहाँ पर जो भी पैसा मिलेगा उस पैसे से यहाँ पर काफ़ी किसान के लिए एक ऑल्टरनेटिव इनकम यहाँ पर तैयार हो जाती है। मतलब जो इनकम आ रही है उसके पैरेलल में एक और इनकम आ गई। घर में एक इंसान कमाने वाला है, अगर दूसरा भी कमाने वाला हो जाए तो कोई गलत बात थोड़ी ना है। दो जगह से सैलरी आ रही है तो कम से कम ये रहेगा कल को एक को कोई दिक्कत हो गई तो दूसरे की से घर चलता रहेगा। ऐसा ही कुछ किसानों को सपोर्ट कराने की गवर्नमेंट के द्वारा बात की गई। तो उसी पैटर्न में चलता हुआ यहाँ पर आप लोगों को ये पर्टिकुलर टॉपिक जो है वो यहाँ पर नजर आएगा। बी कीपिंग के बारे में बहुत सारी बातें मैं आप लोगों को बताऊंगा जिससे आप लोग चीज़ों को कनेक्ट कर पाएंगे। तो जो भी गवर्नमेंट की स्कीम्स होती हैं उसके साथ में आप लोग कनेक्ट करके देख सकते हैं। जीएस पेपर टू यहाँ पर आप लोग इसको देखिएगा। अभी हुआ क्या, अंडर द जो हनी मिशन है एक लाख और पिछहत्तर हजार बी बॉक्सेस जो हैं वो अभी डिस्ट्रीब्यूट किए गए Khadi and village industry commission के द्वारा। ये क्या है, इसको बोलते हैं हम लोग K V I C, Khadi and village industry commission. यानी कि एक ऐसा कमीशन है, एक ऐसी बॉडी है जो कि गांव में दूर दराज वाले एरिया में अगर कोई भी बिजनेस करना चाहता है किसी तरीके से तो उसको एक तरीका सपोर्ट प्रोवाइड कराता है, ठीक है। तो बी कीपिंग ट्रेनिंग दी गई लगभग सत्रह हज़ार पाँच सौ बेनिफिशरी को अक्रॉस द कंट्री कि कैसे कैसे आप लोगों को मधुमक्खी पालनी है। आप लोग सोचो एक किसान है, उसकी खेती जो है बर्बाद हो गई किसी रीजन की वजह से, अब वो किसान ये मच, ये एक तरीके से मधुमक्खी पालन कर रहा है, तो समझ सकते हैं कि कम से कम एक ऑल्टरनेटिव इनकम यहाँ पर हो जाएंगी। तो इससे किसानों को इनकम जो जनरेट होगी उससे कहीं ना कहीं एक तरीके से जो सुसाइड कर रहे हैं कई सारे लोग, वो सुसाइड करते हुए भी आप लोगों को यहाँ पर बेसिकली नहीं मिलेंगे, एक अच्छी खुशी ज़िंदगी जीते हुए नजर आएंगे। कुछ इंपॉर्टेंट बात, जो स्वीट रिवोल्यूशन है यहाँ पर वो इसी के साथ में कनेक्टेड है। यानी कि आप लोग क्या कर रहे हो, आप लोग आज के डेट में मधुमक्खियां पालन कर रहे हो और फिर उससे जो भी शहद वगैरह निकल कर आते हैं उसको बेचा जाता है, तो ये आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। वैसे इसके लिए हमारी सरकार ने हनी मिशन लॉन्च किया था दो हज़ार सत्रह में, जो हनी मिशन जो है उसी के साथ में यहाँ पर स्वीट रिवोल्यूशन निकल कर आया। यानी कि हनी मिशन दो हज़ार सत्रह, उसी से स्वीट रिवोल्यूशन, यानी कि देश में जो मधुमक्खी से जो शहद निकाला जाता है उसको हम लोग किस तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं <coughs> पैसा कमाने के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और किसानों की इनकम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो यहाँ पर ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में बात करेंगे। याद रखना हमारे देश में से मैक्सिमम जो भी यहाँ पर बेसिकली एक जो शहद है उसकी डिमांड जो है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा यूएसए, यूएई और यूरोप में। यानी कि हमारे देश में से बहुत सारा शहद जो है वो यूएसए में जाता है, इसी के साथ में यूरोप के अंदर में जाता है और इसी के साथ में यूएई यानी कि यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में आप लोगों को जाता हुआ नजर आएगा। तो क्या है ये, यानी कि हमारे किसानों के द्वारा जो भी शहद उगाया जाता है, उगाया क्या जाए बेसिकली जो मधुमक्खियों के द्वारा बनाया जाता है उसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। तो सोचो एक ऑल्टरनेटिव रेवेन्यू का सोर्स किसानों को यहाँ पर मिल जा रहा है और इंटरनेशनल लेवल पर शहद की आज के डेट में मार्केट में डिमांड भी बहुत ज़्यादा है। आप लोग समझ सकते हैं कि एक तरीके से जो हेल्थ के पॉइंट ऑफ से कितने सारे फायदे शहद के देखने को मिलते हैं। अगर आप लोग एक चम्मच शहद खाना स्टार्ट कर दो तो बहुत सारे फायदे आप लोगों को नजर आने स्टार्ट हो जाएंगे अपनी खुद की बॉडी के अंदर भी। तो इसी के चलते इसी से बोला जा रहा है कि यहाँ पर किसानों की इनकम में भी यहाँ पर जो है बढ़ोतरी होती है आप लोगों को देखने को मिलेगी। मधुमक्खी पालन करने के लिए जब हम लोग बात करते हैं तो किसानों के लिए स्वीट रिवोल्यूशन लॉन्च किया गया। स्वीट रिवोल्यूशन 2017 में आया। उससे पहले हमारे देश के अंदर में जो मधुमक्खी के थ्रू जो शहद यहाँ पर निकल कर आता था वो लगभग सेवेंटी सिक्स सेवेंटी सिक्स थाउजेंड के करीब आप लोगों को देखने को मिलता था, ठीक है, मीट्रिक टन। पर अभी फिलहाल जो है वो कितना हो गया है, वो अभी फिलहाल के टाइम पर काउंट किया जा रहा है तो 1.25 लाख टन से ज़्यादा हो गया है। तो ये अभी यहाँ पर हमारी कंट्री में इस पर्टिकुलर मिशन के तहत में जो नेशनल बी कीपिंग और हनी मिशन है उसमें सरकार के द्वारा 500 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट करने की बात की गई, जिससे बहुत सारे किसानों को फायदा पहुंच सके। तो स्वीट रिवोल्यूशन जो है वो मीठे फल देना स्टार्ट कर चुका है देश के अंदर में, ये बात आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो अपने ही आप में देखिए यहाँ पर 64% यहाँ पर ये बढ़ गया, तो इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि आने वाले टाइम में कितना सारा फायदा यहाँ पर और देखने को मिलेगा। तो स्वीट रिवोल्यूशन है यहाँ पर, ये काफ़ी अच्छा है, जिसके बारे में याद रखिएगा। और हनी मिशन मैंने आप लोगों को बता दिया, KVIC Khadi and village industry commission, ये मिनिस्ट्री ऑफ जो micro small and medium enterprise के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा। ट्रेनिंग प्रोवाइड कराना, आइडेंटिफाई करना कि कहाँ पर ये चीज़ें आप लोग लेकर चल सकते हैं, इसी के साथ में क्या क्या यहाँ पर इक्विपमेंट की रिक्वायर्ड है, रिक्वायरमेंट है, वो सारी चीज़ें इसके चलते पूरा प्रोसीजर यहाँ पर समझाना। तो ये एक तरीके से किसानों को सशक्त बनाने का मिशन आप लोग यहाँ पर बोल सकते हो, यानी कि किसानों को एक ऐसा माहौल प्रोवाइड करा दें ताकि वो अपने ही पैरों पर खड़ा हो जाए। तो उस पैटर्न में आप लोगों को यहाँ पर स्वीट रिवोल्यूशन देखने को मिलेगा। पी अगर वैसे तो इसको स्वीट रिवोल्यूशन बोलते हैं, वैसे आप लोग इसको बी कीपिंग यानी कि मधुमक्खी का पालन भी बोल सकते हैं। ये एक तरीका बूस्टर है इस पर्टिकुलर रिवोल्यूशन के लिए। और नेशनल बी कीपिंग और हनी मिशन जो 2022 में स्टार्ट किया गया, ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, यानी कि सारा पैसा जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट से निकल कर आएगा। और ministry of agriculture and farmer welfare यहाँ पर मेन इसकी मिनिस्ट्री आप लोगों को देखने को मिलेगी, जो कि एक क्वालिटी हमारे देश में शहद लोगों को मिल पाएगा।
एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊँ आप लोगों को, अगर आप लोग प्योर शहद ले रहे हैं या फिर आप लोग एक कैसा शहद ले रहे हैं, आप लोग ये पता चल जाएगा जब सर्दी आएगी <laughs> ठीक है ना। जो चीनी वाला शहद है वो आप लोगों का जम जाएगा सर्दी आते ही, और जो ऐसा शहद है वो नॉर्मली आप लोगों का नहीं जमेगा। अक्सर आप लोगों ने देखा होगा चीनी मिला के दबा के उसमें चीनी डाली जाती है, नॉर्मल शहद आप लोगों का जमेगा नहीं, ठीक है, ये आप लोग देखोगे इसमें। तो कहीं ना कहीं आज के डेट में मार्केट में जो भी शहद आ रहे हैं उसमें चीनी डाली जाती है और दबा के वही बेचे जाते हैं। लोगों को लगता है कि यार मस्त तरीके का शहद खा रहे हैं, पर इनडायरेक्ट वे में वो चीनी पी रहे होते हैं, तो शुगर के मरीज और ज़्यादा मरीज हो जाएंगे, ऐसा आप लोग समझ सकते हैं। तो यहाँ पर टेक्नोलॉजी को इंश्योर किया जाएगा ताकि उसकी क्वालिटी मेंटेन रखी जा सके और क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों पर फोकस यहाँ पर किया जाएगा। लो इन्वेस्टमेंट, हाई स्किल, इसी के साथ में रिजल्ट भी शानदार आएगा और समाज में एक ग्रोथ भी देखने को मिलेगी। अभी अगर मैं आप लोगों से यहाँ पर कुछ बातें करूँ, जैसे कि जब हम लोग किसी चीज़ में रिवोल्यूशन लेकर आते हैं, जैसे हम लोग बोले ना हमारे देश में क्रांति हुई तो अंग्रेजों को उखाड़ कर फेंका हम लोगों ने, वो वाली क्रांति आप लोग यहाँ पर बोलते हो। क्रांति का मतलब है कि कुछ चेंज लेकर आए, तो किसी फील्ड में कोई चेंज लेकर आना, वो भी ऐसा चेंज जो किसी ने सोचा ना हो, उसको हम लोग क्रांति बोल देते हैं। तो ऐसे ही अलग अलग फील्ड में हम लोग यहाँ पर क्रांति लेकर आ रहे हैं और उनके लिए अलग अलग प्रोग्राम जो हैं वो टाइम टू टाइम लॉन्च किए जा रहे हैं। जैसे ब्लैक <coughs> ब्लैक रिवोल्यूशन यहाँ पर पेट्रोलियम प्रोडक्शन के बारे में बात करते हैं, ब्लू रिवोल्यूशन यहाँ पर ये मछली के बारे में, ब्राउन जो है यहाँ पर लेदर के बारे में, गोल्डन ये फ्रूट और हनी के बारे में, ये यहाँ पर हो गया ग्रीन रिवोल्यूशन ये फूड ग्रेन और और भी कई सारी चीज़ों के बारे में, इसी के साथ में ग्रे रिवोल्यूशन फर्टिलाइजर के बारे में, pink revolution onion, red revolution tomato और मीट, सिल्वर रिवोल्यूशन ये एग और पोल्ट्री, व्हाइट रिवोल्यूशन पता ही आप लोगों को फ्लड जिसको ऑपरेशन भी बोला गया तो ये डेयरी के फील्ड में हो गया, yellow revolution oil seed, evergreen ये आप लोगों को देखने को मिलेगा ओवरऑल जो भी डेवलपमेंट हो रहा है एग्रीकल्चर में उसके लिए। तो अलग अलग फील्ड के ये जो प्रोजेक्ट आप लोगों को दिख रहे हैं इसके बारे में भी आप लोग यहाँ पर ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। तो गोल्डन रिवोल्यूशन के बारे में या स्वीट रिवोल्यूशन के बारे में कोई आप लोगों से पूछे तो आप लोगों के माइंड में कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। इतनी सारी बातें समझ में आ गई। अभी यहाँ पर आप लोग एक बात समझो, जैसे कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या देखने को मिलती है, कोई पर्टिकुलर अगर आज की डेट में जैसे कि कोई ट्राइबल कम्युनिटी का बंदा है, वो जैसे तैसे शहद जो है वो इकट्ठा करके लाया अपना पूरा घूम घाम कर पूरी मेहनत कर कर। अब कई बार क्या होता है, आप लोगों ने अक्सर गाँव में देखा होगा, ये जैसे मुझे अभी भी याद आ रहा है, जैसे हमने एक तरीके से जब आप लोग देखोगे गांव में, चलो वैसे बताता हूँ मैं, जैसे क्या होता है कई बार आप लोगों ने देखा होगा, एक तो लोग हैं जो दुकानों पर जैसे कि एप्पल वगैरह लेने दुकान पर जाकर ले रहे हैं, उसका एक प्राइस दिखेगा। एक इंसान ऐसा है जो कि सड़कों पर खड़े रहते हैं, कोई बुग्गी लिए खड़ा हुआ है, कोई एक तरीके तांगे में लिए खड़ा हुआ है, कोई रेडी पे लिए खड़ा हुआ है, वहाँ का प्राइस आप लोगों को थोड़ा सा डाउन देखने को मिलेगा। अगर वही एप्पल जो है वो जैसे मार्केट में दुकान पर चला गया, उसका प्राइस जो है वो तुरंत डबल हो जाएगा। ऐसा नहीं कि उसके अंदर कुछ एक अच्छी चीज़ हो गई है, बस वो वहाँ पर दुकान पे खड़ा हो गया। तो लोग जो हैं थोड़ा सा अपने आप को स्टैंडर्ड मेंटेन दिखाने की कोशिश करते हैं, वहाँ से जाकर खरीदते हैं। तो ऐसे कई सारी आप लोगों को चीज़ें देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर जो कई सारे ऐसे ट्राइबल कम्युनिटी के लोग हैं जो अपना बेसिकली शहद वगैरह निकाल कर लेकर आते हैं, वो बेचारे जब उसको बेचते हैं ना, वो कई बार उनका फ्री में कई बार ना एक रुपये किलो, दस रुपये किलो, पचास रुपये किलो ऐसे ले जाते हैं, और जब खुद का खरीद कर लेकर आएंगे तो पाँच सौ से हज़ार रुपये किलो मिलेगा फिर ये मार्केट से जब लेकर आएंगे। तो ये कई ज़्यादा खतरनाक चीज़ होती है, यानी कि एक तरीके किसानों का जो भी यहाँ पर हक है वो उनको नहीं मिल पाता है। जैसे कि आप लोग देखते हैं खेतों में गेहूं, टमाटर ये सब चीज़ें उगाए, उसके बाद में मार्केट में किसानों से ले लिए पाँच रुपये किलो के हिसाब से और मार्केट में बेचे जा रहे हैं पच्चीस किलो के, पच्चीस रुपये किलो के हिसाब से। तो ये एक तरीके से इसके ऊपर काम करने की जरूरत है, जो कि सबसे ज़्यादा इरिटेटिंग चीज़ देखने को मिलती है। Khadi and village industry commission, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बॉडी है, अलग से एक ऑर्गेनाइजेशन भी आप लोगों की कवर हो जाएगी और यहाँ से आप लोग क्वेश्चन ही बन सकते हैं। ये 1957 में बनाई गई, एज पर द आरटीआई के हिसाब से अगर बात करें हम लोग यहाँ पर Khadi and village industry commission act के थ्रू, जो कि उन्नीस सौ छप्पन में आया था। Ministry of micro and medium inter, जो इस micro small and medium enterprise के अंदर देखने को मिलेगी। विजन सीधा सीधा यही है कि कैसे ये गांव वाले एरिया को, विलेज में जो इंडस्ट्री है उनको प्रमोट करें और सही डायरेक्शन में यहाँ पर लेकर चले। ये all India Khadi and village industry board setup किया गया उन्नीस सौ सत्तावन में, हेडक्वार्टर मुंबई में है और बाकी लोकल एरिया दिल्ली, भोपाल जैसे कि बेंगलोर, कोलकाता, गुवाहाटी या फिर मुंबई के अंदर भी लोकल ऑफिस भी आप लोग जिनको रीजनल ऑफिस बोलते हैं, जोनल ऑफिस, वो भी आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। तो हर एक लेवल पर एक सपोर्ट प्रोवाइड कराने के लिए ये सिस्टम यहाँ पर क्रिएट किया गया है, ठीक है। तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, सारी बातें मैंने बता दी हैं। और एक स्लाइड और ऐड की है यहाँ पर, अगर आप लोग चाहें यहाँ पर ये कई सारे रिवोल्यूशन है और एक टाइम ड्यूरेशन भी थोड़ी थोड़ी यहाँ पर लिखी हुई है, ठीक है। तो अगर एक आइडिया भी आप लोग लेना चाहें थोड़ा सा, तो इससे और थोड़ा सा अंदाजा आप लोग यहाँ पर लगा सकते हैं। तो दोनों स्लाइड में मैच कर लेना, कोई कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए। जब पीपीटी डाउनलोड करोगे तो सारी चीज़ें आसानी से आप लोगों को मिल जाएगी, ठीक है। तो ये थी सारी बातें। अब मैं देखता हूँ कितने ध्यान से आप लोगों ने क्वेश्चन सुना है। वैसे इंटरेस्टिंग चीज़ यहाँ पर यह है, अगर देखोगे तो UPSC भी यहाँ पर फिदा है इस टॉपिक के ऊपर। 2018 में UPSC ने क्वेश्चन पूछ लिया, bee keeping is a low investment and highly skilled enterprise model in which technology application has emerged a great enabler for the socio economic growth. समझ रहे हैं आप लोग यहाँ पर पूरा बी कीपिंग के बारे में क्वेश्चन बन गया, एग्जैक्टली पूरा एक कंप्लीट क्वेश्चन पूछ लिया गया है। तो इससे अंदाजा आप लोग लगा सकते हैं कि ये टॉपिक जो है कितना इंपॉर्टेंट है। और जब भी यहाँ पर किसानों के बारे में बात आती है तो इस टॉपिक को पैरेलल में डिस्कस कर ही लिया जाता है, ठीक है। आइए बात करते हैं हनी मिशन के बारे में। लॉन्च किया गया 2015 में in the line of sweet revolution. ये क्रिएट कर रहा है employment for the farmer, Adivasi women या अनएम्प्लॉयड यूथ के लिए जो भी यहाँ पर, और बी कीपिंग जो है उसके चलते चीजें और भी सही डायरेक्शन में चल रही हैं। करेक्ट आंसर बताना है। करेक्ट क्या हो गया, मतलब देख लो, ए में बोला गया ओनली वन, बी में बोला गया ओनली टू, सी में बोला गया बोथ और डी में बोला गया नन। देखा जाए तो दोनों की दोनों पॉजिटिव स्टेटमेंट है, तो आंसर सी हो गया, ठीक है, यानी कि दोनों की दोनों करेक्ट स्टेटमेंट है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर देखो, केवीआईसी के बारे में इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, स्टैट्यूटरी बॉडी है ये, ministry of micro small and medium enterprise के अंडर में आती है और बोला गया कि विजन क्या है, प्रमोट करने के लिए गांव वाले एरिया की इंडस्ट्री, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। आंसर बताइए क्या है, कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, ये आप लोगों को बतानी है, इसमें इंटरेस्टिंग है, ठीक है। तो केवीआईसी एक पूरा ऑर्गेनाइजेशन के बेस पर कई सारे क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में बनते हैं, तो देखता हूँ कौन से आंसर देता है। आंसर हो गया यहाँ पर ए, ठीक है। तो Khadi and village industry commission जो है उसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। बाकी सारी की सारी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है और इनकरेक्ट पूछी गई थी, तो कंफ्यूजियाना नहीं है। तो पूरी ऑर्गेनाइजेशन भी हो गई, उससे रिलेटेड एक क्वेश्चन भी हो गया। अब मुझे नहीं लगता कि ये ऑर्गेनाइजेशन भूल जाओगे, और भूलोगे तो फिर याद दिलाऊंगा, टेंशन काहे को ले रहे हो, हैं मैं हूं ना। एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, टॉपिक और अच्छे से याद हो जाएगा। स्वीट रिवोल्यूशन जो है वो एम्बिशियस इनिशिएटिव है प्रमोट करने के लिए एपीकल्चर, पॉपुलरली जिसको बी कीपिंग बोलती हैं। अगर कल को एपीकल्चर लिखा हुआ मिल जाए और आप लोग बोलने लगो यार ये क्या बोल के चला गया, ये तो सुना ही नहीं था, <coughs> ये कौन सी मछली का नाम आ गया, तो ये इसी प्रोसीजर का नाम है मधुमक्खी पालन करने का ही, ठीक है। National bee keeping and the honey mission जो है 2022 में सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम के तौर पर लॉन्च किया गया मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के द्वारा। तो इसीलिए मैंने फोकस देकर आप लोगों से बताया था कि आप लोग कंफ्यूजन में डाला जा सकते हैं। सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, यहाँ पर सेंट्रल स्पॉन्सर्ड नहीं है, तो आंसर क्या हो गया, आंसर इसका ए हो गया। तो इस तरीके से आप लोगों से क्वेश्चन बनते हैं और ये आंसर राइटिंग का हो ही गया। टॉपिक हो गया तैयार, पूरी बेसिक इन्फॉर्मेशन बता दी, कहाँ कहाँ पर क्या क्या है, सारी चीज़ें एक एक कर कर कवर करा दी, कौन कौन सी चीज़ें देश के अंदर में लॉन्च की गई है, क्या है हनी मिशन, क्या है स्वीट रिवोल्यूशन, सारे रिवोल्यूशन यहाँ पर बता दिए, Khadi and village industry commission आप लोगों का करा दिया, क्वेश्चन भी आप लोगों की प्रैक्टिस करा दी, जो अब आप लोगों की आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करा दी। अब टॉपिक हो गया तैयार, अब किसी को पढ़ा भी सकते हो जाके। इस तरीके से टॉपिक तैयार करो कि उसका पोस्टमार्टम हो जाए। 365 एक तरीके से चारों तरफ से चहुमुखी विकास आप लोगों को देखने को मिले इस पर्टिकुलर टॉपिक को लेकर अगर देखें तो, ठीक है। कोई डाउट हो तो बताना, दूर करेंगे फिर से। दोस्तों पता नहीं मुझे क्यों फीलिंग आ रही है कि यहाँ से आप लोगों के लिए एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है, तो इसके ऊपर स्टार लगा लेना, क्योंकि कुछ तो ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि इंपॉर्टेंट होती हैं, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो कोई छिपी हुई होती हैं, इंपॉर्टेंट होती है पर लेकिन पब्लिक में ज़्यादा देखने को नहीं मिलती है, पर लेकिन इंपॉर्टेंस बहुत होती है। इसके बारे में मैं आप लोगों से बात करूंगा थोड़ा सा डिटेल में, ताकि चीज़ें आप लोग समझ पाए कि इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। बात की जा रही है यहाँ पर एक पर्टिकुलर एरिया के बारे में जो कि आप लोगों से पूछा भी जा सकता है, यह है मोइरांग। मोइरांग लोकेशन कहाँ पर है पहले तो आप लोगों को यही पता होना चाहिए। तो मोइरांग लोकेशन जो है वो आप लोगों को देखने को मिलेगी मणिपुर के अंदर में। एग्जैक्ट मणिपुर कहाँ है? यह है मणिपुर, ऊपर नागालैंड, नीचे मिजोरम, इधर है आसाम, यानी कि तीन साइड से स्टेट टच करते हैं हमारे देश के, और एक साइड में आप लोगों को देखने को मिलेगा म्यांमार। तो इस मणिपुर के अंदर में जब आप लोग जाओगे तो इस पर्टिकुलर लोकेशन के बारे में बात की जा रही है जिसका नाम है मोइरांग। मोइरांग अगर लोकेशन के बारे में आप लोग सर्च करोगे तो इसकी हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस है। हमारी कंट्री में यूनियन होम मिनिस्टर यानी कि अमित शाह जी, इसी के साथ में कोऑपरेशन मिनिस्ट्री भी इन्हीं के पास में है, इनके द्वारा अभी यहाँ पर फाउंडेशन स्टोन रखा गया डेवलपमेंट प्रोजेक्ट का मोइरांग मणिपुर के अंदर में। कैसा क्या है इसकी रिलीवेंस आप लोग समझना।
165 फीट यहाँ पर जो ट्राई कलर जो है वो फैलाया गया। एक हिस्टोरिक आज़ाद हिंद फोर्स का हेडक्वार्टर आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। आज़ाद हिंद फौज का हेडक्वार्टर एट मोइरांग, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, जिसमें यहाँ पर टोलेस्ट नेशनल फ्लैग आप लोगों को देखने को मिलेगा नॉर्थ ईस्ट रीजन में जो फहराया गया है। ये पर्टिकुलर जो लोकेशन है ये आप लोगों को यहाँ पर बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट मणिपुर में देखने को मिलेगी। और हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस इसकी ये है यार, यानी कि हिस्ट्री में इसको इसलिए पूजा जाता है क्योंकि वर्ल्ड वॉर सेकंड जब यहाँ जब हो रही थी उस टाइम पर मोइरांग जो था वो इंडियन नेशनल army का हेडक्वार्टर था। और 1944 में हमारा देश आज़ाद भी नहीं हुआ था तब तक यहाँ पर ट्राई कलर फहराया गया था। तो ये इंपॉर्टेंस है इसकी। कल्चर के पॉइंट ऑफ से क्वेश्चन पूछ लें, अगर डायरेक्ट करंट वाला क्वेश्चन नहीं पूछा गया तो कल्चर से पूछ लेंगे। मोइरांग जो पर्टिकुलर एरिया है यहाँ पर बात की जा रही है हेरोबा फेस्टिवल, और इसी के साथ में यहाँ पर कोम्बा टोइबी डांस, ये यहीं से आप लोगों को देखने को मिलते हैं। और ऐसे क्वेश्चन UPSC पूछती है अक्सर आप लोगों से, छिपे हुए क्वेश्चन पूछेगी, आप लोग बोलेंगे कहाँ से आ गया यार, इसका तो सुना भी नहीं था, इसके तो सर पैर भी नहीं पता थे। सर पैर तो थे, आप लोगों को पकड़ नहीं पाए ना सर और ना पैर, ठीक है। इकोलॉजिकल अट्रैक्शन क्या है यहाँ पर, आप लोगों को यहाँ पर Sendra island, Keibul Lamjao national park के बारे में क्वेश्चन बन जाएगा, और लोकतक लेक, ये तो इतनी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो मैंने बहुत ही डिटेल में कवर कर रखे हैं आप लोगों के, ठीक है। तो यहाँ से आप लोग समझ सकते हैं कि क्वेश्चन बनने के चांसेस क्यों बढ़ जाते हैं, है कि नहीं इंपॉर्टेंट टॉपिक। अब ध्यान से इस टॉपिक को कवर करेगा, नेचुरल पॉइंट से भी, कल्चर पॉइंट से भी और हिस्टोरिकल पॉइंट से भी। तो इस तरीके से टॉपिक तैयार करना है, ओके। नेशनल न्यूज़ है और वन लाइनर है, काफी अच्छे से आप लोगों से यहाँ पर क्वेश्चन बन जाते हैं फटाफट। और इसके ऊपर तो मैं एक आगे क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछूंगा, तो इसका ध्यान से आंसर आप लोग देना। सेवनटीन प्रवासी भारतीय दिवस जो है वो रिसेंटली अभी मध्य प्रदेश में देखने को मिला। दो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी हैं यहाँ पर जो अलग अलग देशों से आ रखे हैं, जो यहाँ पर उनके नाम आप लोगों को बताने हैं, दो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी के। अभी आप लोगों से आगे डिस्कस करूंगा मैं इनके बारे में, तो देखता हूं कौन कौन यहाँ पर बता पाता है। एक तो चीफ गेस्ट है यहाँ पर और दूसरे को भी गेस्ट ऑफ ऑनर का यहाँ पर खिताब मिला है, जो कि डिस्कस करूंगा तो आप लोगों को यहाँ पर अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा दोनों की चीजें, ठीक है, कि यहाँ पर किसको बेसिकली क्या बनाया गया है। आप लोगों को समझ में आएगा कि स्पेशल गेस्ट ऑफ ऑनर जो यहाँ पर एक को बनाया गया और दूसरे को चीफ गेस्ट, तो कौन कौन है यहाँ पर। चलो देश के नाम बता देता हूँ, आप लोग उन इंसानों का नाम बताओ, फिर आगे डिस्कस करूंगा। गुयाना के प्रेसिडेंट हैं, एक है यहाँ पर सूरीनाम के प्रेसिडेंट। कौन चीफ गेस्ट है और कौन यहाँ पर गेस्ट ऑनर है ये बताना, ठीक है। इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल 2023 ये अभी अहमदाबाद में स्टार्ट हो रहा है। तो इसके टाइम पे अगर आप लोग देखोगे पूरा का पूरा जो गुजरात है, गुजरात में खासकर अगर बात की जाए अहमदाबाद की, वो इतना खूबसूरत आप लोगों को चमकता हुआ नजर आएगा। मतलब एक तरीके से ना वो नहीं कहते कि एक पूरा रंगीन जो सारा आसपास का माहौल आप लोगों को नजर आएगा, पतंगे पतंग आकाश में आप लोगों ने देखा होगा अक्सर न्यूज़ में भी कई बार इसको। और जो खासकर अहमदाबाद वासी हैं वो तो आप लोग देख ही रहे होंगे, शानदार तरीके से इसको एंजॉय करते हैं। जो जो भी अहमदाबाद से है बताना कि कैसा रहता है फेस्टिवल, ताकि दूसरे एरिया के लोग भी उसके साथ में फील ले सके फेस्टिवल की, <laughs> ठीक है। इंडियन नेवी के द्वारा यहाँ पर अभी एग्रीमेंट की बात की जा रही है सागर डिफेंस के बारे में, ताकि जो यहाँ पर पर्टिकुलर एरिया में ये एक स्प्रिंट इनिशिएटिव है इसके ऊपर फोकस दिया जा सके। आखिर क्या है ये स्प्रिंट इनिशिएटिव, आप लोगों को ये बताना है। इसकी एक फुल फॉर्म भी है, ये याद रखिएगा। इसको बोलते हैं बेसिकली स्प्रिंट की फुल फॉर्म क्या है, supporting pole vaulting in research and development through the innovation for defence excellence. तो ये आप लोग यहाँ पर फुल फॉर्म भी आप लोग यहाँ पर इसकी देखने को मिलेगी। तो ये पर्टिकुलर एक इनोवेशन का काम यहाँ पर किया जा रहा है, ऐसा आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। रिसर्च एंड डेवलपमेंट की जा रही है। ये जो स्कीम थी ये यहाँ पर लॉन्च की गई थी काफ़ी पहले और फिर से यहाँ पर न्यूज़ में आप लोगों को देखने को मिल रही है, ठीक है। तो इसके बारे में हल्का सा आइडिया रखेगा। आई I S E R Pune के द्वारा यहाँ पर माइक्रो और यहाँ पर माइक्रोपोरस आयन, यहाँ पर बेसिकली आयनिक जो ऑर्गेनिक मटेरियल है वो रिमूव किया जा रहा है पोल्यूटेंट फ्रॉम द वाटर. यानी कि एक तरीके से ये ऐसा प्रोडक्ट है जो कि पोल्यूटेंट हटाए गए यहाँ पर पानी से। पानी आप लोगों को पता है कितना पोल्यूटेड है आज की डेट में, यानी कि एक तरीके से उसको सुधारने की कोशिश की जा रही है। तो कौन कर रहा है? Indian Institute of Science Education and Research. ये कहाँ पर लोकेटेड है ये आप लोगों को बताना है। पता है कहाँ पर लोकेटेड है? नहीं पता है। <laughs> एक कह रहा है कि सर इतने क्वेश्चन पूछ ले तो आधी बार तो ऐसा लगता है कि पूरे दिन हम लोग <coughs> पूरे दिन हम लोग क्वेश्चन ही खोजते रहेंगे, ऐसा कुछ लगता है क्या यार? <laughs> क्या मैं इतना बुरा हूँ? <laughs> भाई हूँ बुरा, कर लो जो करना है, पूछूंगा और ऐसे ही आंसर दोगे आप लोग, ठीक है। नहीं दोगे तो क्या मतलब है? मतलब मैं वीडियो को पूरा कंप्लीट करने में छः से सात घंटे ले रहा हूँ, अपने दिन का पूरा टाइम इस पर लगा रहा हूँ, तो आप लोगों से इतना भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि आप लोग भी बैठ के इसके पीछे एक दो घंटा लगा दो, हैं। मतलब देखो वीडियो कंप्लीट हो गई, उसके बाद में कम से कम आधा घंटा अगर आप लोगों का और लग जा रहा है तो कोई दिक्कत है? दो घंटे में पूरा करंट अफेयर आप लोगों का कवर हो जा रहा है। हालांकि जो स्टार्टिंग में देखने हैं, जिन्होंने अभी स्टार्ट किया उसको टाइम ज़्यादा लगेगा, ध्यान रखना। आप लोग मत <laughs> इसमें बहकावे में आ जाना कि आपको भी कम टाइम लगेगा, क्योंकि स्टार्टिंग में टाइम लगता ही लगता है, फिर चीज़ें बहुत सारी ऐसी लगने लगेगी कि हाँ ये पड़ी हुई हैं, फिर आप लोग को कम टाइम लगने लगेगा, ठीक है। तो स्टार्टिंग में थोड़ा सा दर्द सह लेना चाहिए। नहीं कहते कि स्टार्टिंग में जब जिम जाते हैं तो शरीर पूरा दुखता है, ठीक है, अगले दिन ऐसा लगता है कोई दबा दे आके <laughs> बस कोई उठाए <laughs> कोई मालिश कर दे, वही वाली फील रहती है, ठीक है। उत्तर प्रदेश के द्वारा यहाँ पर एक लॉन्च किया गया initiative hundred days UP global city. तो यहाँ पर एक तरीके से कंपेन है कि अर्बन बॉडी जो है स्टेट की वो ग्लोबल स्टैंडर्ड को फॉलो करेंगी। तो एक अच्छा ये क्वेश्चन आप लोगों से डायरेक्ट एग्जाम में बन सकता है, ठीक है। आईआईटी खड़गपुर के द्वारा डिलीवर किया जा रहा है नया सॉफ्टवेयर डिटेक्ट करने के लिए। यहाँ पर बेसिकली देखिए क्या होता है, कई बार कई सारे डिफेक्ट देखने को मिलते हैं, तो उसी के चलते बात की जा रही है चूंकि वेल्डिंग में कोई डिफेक्ट होगा तो उसके ऊपर फोकस करेगा to the garden research ship building engineering. सोचो कैसे कैसे जहाज जहाज डूब गए टाइटैनिक जैसे, तो कोई और जहाज ना डूबे आगे उसको रोकेगा ये, ठीक है। अयोध्या जो है उसमें दस सोलर फेरीज देखने को मिलेगी आप लोगों को, सामान लाना ले जाना, इंसानों को ढोना, सरयू रिवर के ऊपर में प्रमोट करेगा टूरिज्म, काफ़ी अच्छे से चीज़ों को डेवलप किया जा रहा है, तो अपने ही आप में सैल्यूट करने वाली बात है। फॉर्मर बंगाल और बिहार के गवर्नर जिनका नाम था केसरी नाथ त्रिपाठी जी, तो वो अभी हमारे बीच में नहीं रहे, भगवान इनकी आत्मा को शांति दे। एक दिन सबको जाना है, पर लेकिन ये बात है कि हम लोग इनके बारे में पढ़ रहे हैं तो इसका मतलब कि इंसान जो है ज़िंदगी में अच्छा करके गए हैं, ठीक है। तो कुछ ऐसे ही करो यार <coughs> कि जाने के बाद भी लोग याद करें। कॉमर्स मिनिस्ट्री पीयूष गोयल जी जो हैं वो न्यूयॉर्क जा रहे हैं, यहाँ पर न्यूयॉर्क वॉशिंगटन थर्टींथ जो INDIA US ट्रेड फोरम की जो पॉलिसी आप लोग पॉलिसी की फोरम जो आप लोगों को देखने को मिलेगी, इसमें पार्टिसिपेट करेंगे, INDIA US thirteen policy forum, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर बात की जा रही है किसके बारे में, यह है एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है। तो यहाँ पर ये स्ट्रेटजिक जो स्ट्रेटजिक सेल देखने को मिलेगी I D B I bank की, तो देखो कौन कौन बिक रहा है, आने वाले टाइम में पता चलेगा। ये भाई साहब धक्के खाता घूम रहा है, कभी सुप्रीम कोर्ट में, कभी एन सी एल टी में, मतलब मेरा पीछा छोड़ दो ये कह रहा है। कंपटीशन कमीशन ऑफ INDIA ने बोला है कि तेरा पीछा नहीं छोड़ेंगे, तेरी पूंछ में मुर्गा छाप पैकेट लगाकर तुझे दौड़ाएंगे हम और तू भागेगा <laughs> और फिर पैसे भी देके जाएगा। <laughs> तो ये भागता फिर रहा है, पहले एन सी एल टी में गया, फिर यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में पहुँच गया कि मेरे ऊपर गलत तरीके के आरोप लगाए जा रहे हैं। ठीक है बेटा तुम घूमते रहो, देखते हैं कहाँ कहाँ जाओगे, ठीक है, हम भी पीछे पीछे <laughs> कंपटीशन कमीशन ऑफ INDIA ये बोल रहे हैं, ठीक है। रिपब्लिकन लीडर जिनका नाम है केविन मैकल्थी, ठीक है, तो ये रिसेंटली अभी US हाउस रिप्रेजेंटेटिव जो है स्पीकर इलेक्ट किए गए हैं। इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी के ऊपर क्वेश्चन बन जाए तो कंफ्यूज मत होना। यूएसए के फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा ग्रांट किया गया अप्रूवल अल्जाइमर डिजीज, ठीक है, तो यहाँ पर इसको एक्सेलरेट करने के लिए ड्रग्स के, तो इससे रिलेटेड यहाँ पर इलोन मस्क ने बड़ा अच्छा काम किया, मेरे तो दिल एक तरीके से दिल को अच्छा लगा ये काम। ट्विटर पर कुछ लिखते थे ना तो लिमिट रहती थी कि इससे फालतू नहीं आप लोग लिख पाओगे, हालांकि मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करता हूँ पर फिर भी कभी कभी अगर <laughs> मन करे तो बड़ी ही कम सी लिमिट रहती थी, ठीक है। तो यहाँ पर अब एक अच्छी लिमिट यहाँ पर मिल गई है। जैसे आप लोगों ने देखा होगा एस जयशंकर साहब को बेसिकली बर्थडे विश किया था, किस किस को पता है कि कल एस जयशंकर साहब का बर्थडे था। माइंड ब्लोइंग पर्सनैलिटी यार, आप लोगों ने देखा, मैंने उनके से रिलेटेड एक वीडियो शेयर की थी। वीडियो देखना ही आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि एक वक्ता कैसा होता है, कैसे बोलता है। भाई साहब जो झंड मारते हैं ना ये <laughs> एक तरीके से, जब यहाँ पर एक तरीके से होते हैं इंटरनेशनल पटल पर, लोग शर्माते हैं कि पता नहीं क्या बोल के चले जाएंगे, लोगों के पास में जवाब नहीं मिलता है। तो ये होता है एक अच्छा इंसान बोलने वाला, ठीक है। तो इस तरीके से बोलना सीखो कि सामने वाले चुप हो जाए। हमारे देश के अंदर में अगर आप लोग बात करेंगे 75 बसेस जो हैं वो आप लोगों को देखने को मिल रही है, श्रीलंका को दी गई हैं। खस्ता हालत हो रखी है श्रीलंका की। नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के तहत हम लोग ये काम करते हैं, हम लोग पड़ोसी का बड़ा ध्यान रखते हैं, ठीक है। आप लोग भी पड़ोसी का ध्यान रखा करो अच्छे से, ठीक है। <laughs> एक बच्चा कह रहा है, अभी उसके द्वारा इंस्टाग्राम पे मैसेज किया गया, कह रहा है कि सर मेरे पड़ोस में एक लड़की रहती थी, सर मैं उसको पसंद करने लगा उसके पापा जो थे मतलब ना जैसे कि ऐसे नहीं होता कुछ ऐसी पोस्ट पे थे कि वहाँ पर ट्रांसफ़र होकर आ रखे थे, तो इनके पापा भी थे वहाँ पर, तो इनके पापा कहीं वो ट्रांसफ़र हो गया, उसका कहीं वो ट्रांसफ़र हो गया। तो कह रहा है सर पढ़ने में मन नहीं लग रहा है, मैं क्या करूँ। <laughs> बातें नहीं हुई है, बस देखना देखा देखा हुआ था, बस इतना काम हुआ है और भाई साहब का दिल नहीं लग रहा है। <laughs> कबूतर है, दिल कहीं भी जाकर बैठ जाता है, कुछ तो लगाम रखो उस कबूतर के ऊपर है। <laughs> मैंने कहा ये सही था। <laughs> क्या जवाब दूं ऐसे लोगों को मैं, ये बताओ आप लोग। <laughs> चलिए जो भी है, बात की जा रही है यहाँ पर आज़ादी सेट, इंपॉर्टेंट है यार, पता नहीं क्यों लग रहा है क्वेश्चन बन सकते हैं यहाँ से। ये आज़ादी सेट सैटेलाइट जो है वो लगभग 750 स्कूल गर्ल्स जो हैं उनके द्वारा बिल्ड किया गया है, उनके द्वारा बनाया गया, मतलब एक तरीके से उनके लिए बनाया गया, तो उनके द्वारा लड़कियों द्वारा बनाया गया, बेसिकली किसी पर्टिकुलर स्टार्टअप के थ्रू, ठीक है। तो स्टार्टअप का नाम आप लोगों को बताना है। ध्रुव एरोस्पेस, इसी के साथ में पिक्सल, नेक्स्ट यहाँ पर स्पेस किड्स INDIA और नेक्स्ट है अस्त्रा। सही आंसर आप लोगों को बताना है। Next question, world first palm leaf manuscript जो है म्यूजियम, ये किस के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा राज्य के? कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु या फिर उड़ीसा, ठीक है। गेस करना, देखता हूँ कौन आंसर देता है। और ये तो पढ़ाई दिया, इसका आंसर आप लोगों को बताइए, वाराणसी, इंदौर, पुणे या चेन्नई, प्रवासी भारतीय दिवस 2023। अभी इसका आंसर बताऊंगा तो कुछ और एक्स्ट्रा बातें एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। आप लोगों को बताना है यहाँ पर पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर, ये वीडियो को पॉज कर लेना और फिर अटेम्प्ट करना, आंसर आप लोगों के सामने है, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो ये हमारा सी सेट वाला सेक्शन। अब बात करते हैं आज का एक प्लेस जो कि इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, खासकर ओका रिवर। हनी सिंह का कोई गाना ना, ओका ओका लोका लोका, क्या याद नहीं है मुझे <laughs> एग्जैक्टली, वो पढ़ के मुझे वो वाली फीलिंग आई एकदम, ठीक है। तो ओका नदी जो है ये आप लोगों को एग्जैक्ट जो देखने को मिल रही है यहाँ पर, तो समझ नहीं पाओगे, यहाँ पर आप लोग इसको देखो, ठीक है। नाम सारे ऐसे लिखे हुए हैं, यहाँ पर भी समझ में नहीं आ रहा। <laughs> ये देखो, मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ तब आप लोग की समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये बेसिकली जो वोल्गा रिवर है मैंने आप लोगों को डिस्कस की थी रसिया के अंदर में, तो उसके साथ में कनेक्ट करके आप लोग देख सकते हैं। मतलब ये रसिया वाला पोर्शन है, आप लोगों को रसिया के अंदर देखने को मिलेगी, अपने देश के साथ में कंपेयर कर सकते हैं, पर लेकिन यूरोप वाले पोर्शन के अंदर आप लोगों को चीज़ें नजर आएंगी, क्योंकि यहाँ पर यूरोप की रिवर <coughs> जो है वो कवर यहाँ पर की जा रही है, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखिएगा। तो इंपॉर्टेंट है यहाँ पर लगभग 1500 किलोमीटर के करीब आप लोग को लंबी रिवर ये देखने को मिलेगी। तो कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है, पता होना चाहिए, कंफ्यूज आना नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन की बात करते हैं, इसके बाद में आप लोगों का अगला सेशन होता है, उसको क्या बोलते हैं हम लोग, आज़ादी का अमृत महोत्सव। <laughs> उसको बोलते हैं हम लोग कौन बनेगा करोड़पति, यानी कि कौन बनेगा वोकैबुलरी पति, ठीक है। तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे, तब तक आप लोग इनके आंसर दो, देखता हूँ कौन से आंसर देता है। पहले क्वेश्चन का आंसर किस किस का सही था बताइए। ये जो है बेसिकली स्पेस किड्स INDIA इसके द्वारा यहाँ पर बनाया गया और चेन्नई बेस यहाँ पर आप लोगों को ये ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलेगी, जिसमें 750 स्कूल <coughs> गर्ल गवर्नमेंट स्कूल से और इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के साथ में मिलकर इनके द्वारा ये लॉन्च किया गया है, ठीक है। तो अपने आप में काफ़ी अप्रिशिएट करने लायक है। ये प्रोजेक्ट जो है नीति आयोग के द्वारा भी सपोर्ट किया गया है, है कि बढ़िया नहीं बताइए।
आगे चलते हैं, नेक्स्ट यहाँ पर क्या बात की जा रही है, नेक्स्ट बात की जा रही है पाम लीफ मैन्युस्क्रिप्ट के बारे में, ठीक है। तो ये पांडुलिपि बोलते हैं इसको हिंदी में, तो ये केरला के अंदर भी आप लोगों को देखने को मिला। तो फर्स्ट पाम लीफ मैन्युस्क्रिप्ट जो है इनोग्रेट की गई तिरुवनंतपुरम कैपिटल केरला के अंदर में, ये आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। बेसिक है, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। आगे चलते हैं प्रवासी भारतीय दिवस के बारे में, तो मुझे कुछ कुछ बताना ही है आप लोगों को। प्रवासी भारतीय दिवस इंदौर में देखने को मिला और भाई साहब क्या सजा हुआ था इंदौर, मतलब मजा आ गया देख के। कई सारे बच्चों के द्वारा पिक्चर शेयर की, कर दिया करो यार पिक्चर सिक्चर शेयर, इंस्टाग्राम ट्विटर कहीं तो किया करो शेयर, कुछ टैग वैग कर दिया करो जहाँ जहाँ भी कुछ फेस्ट वेस्ट होते हैं, जैसे गुजरात में हो रहा है अहमदाबाद में, तो करना चिपकाना पिक्चर है। अभी एक बच्चे के द्वारा पेड़ लगाया गया और ट्विटर पर टैग किया गया <laughs> कितना प्यारा लगा यार, मजा आ गया देख के। ऐसी ऐसी चीज़ शेयर किया करो ना यार, है? जहाँ भी आप लोगों को लगता है ये शेयर किया करो, इनसे वो लोगों को मन करता है ये काम करने का, तभी तो मजा आएगा, है। तो इंदौर में अभी देखने को मिला, क्या शानदार इंदौर सजा हुआ था, मजा आ गया देख के। ये अभी आप लोगों को पता है दो देश के हमारे <coughs> देश में लीडर आए थे प्रेसिडेंट, एक तो गुयाना के प्रेसिडेंट थे, ठीक है, और दूसरे थे यहाँ पर सूरीनाम के प्रेसिडेंट। तो गुयाना के जो प्रेसिडेंट थे उनका नाम याद रखिएगा, उनका नाम था इरफान अली। तो ये जो थे यहाँ पर क्या थे, यहाँ पर चीफ गेस्ट के तौर पर थे। आप लोगों से क्वेश्चन पूछा सकता है, इसीलिए कह रहा हूँ कि नाम जरूर याद रखिएगा, पूछ लेंगे इरफान अली से बारे में, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर जिनका नाम था उनका नाम था चंद्रिका प्रसाद, चंद्रिका प्रसाद संतोखी, ठीक है। तो वो थे यहाँ पर अतिथि, एक गेस्ट ऑफ ऑनर के तौर पर, ठीक है, सूरीनाम के, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन <coughs> हद हो गई यार, मतलब कुछ तो करो। <laughs> सी सेट का जो क्वेश्चन है इसका आंसर सी है, साउथ वेस्ट, देख लेना इसको, ठीक है। अब हम चलेंगे अपने महासंग्राम वोकेबलरी वाले सेक्शन की ओर। इंग्लिश बोलना समझना चाहते हो तो ये जरूर ले लेना भाई। <laughs> इंग्लिश बोलना चाहते हो, सीखना चाहते हो, लिखना चाहते हो तो जरूर इन पर ध्यान दिया करो। एक्सटोर्शन सुना है, लुटेरे, एक्सटोर्शन की मनी चाहिए, ठीक है, तो एक्सटोर्शनिस्ट बोल देंगे बेसिकली इसको। एक ऐसा पर्सन जो कि कुछ फोर्स वायलेंस के थ्रू कहीं से कुछ निकालने की कोशिश करे। रैकेटिंग रहते हैं, अपना चुरा के भाग गए, इतना पैसा दो तब करेंगे, यानी वायरस अटैक हो जाता है जब, उस टाइम पे कहते हैं तुम्हारा डेटा तब रिटर्न करेंगे, इतने मिलियंस जो है डॉलर पहुंचा दो। अरे भाई साहब यार लोगों के पेट के जाले नहीं झल रहे हैं, जैसे तैसे काम चल रहा है, इनको डॉलर चाहिए, ठीक है। तो ये इस तरह की चीज़ें देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो काफ़ी क्रिमिनल कैटेगरी के लोग होते हैं ये, अगर इनके बारे में बात की जाए तो। नेक्स्ट जो शब्द है यहाँ पर यह है उडल्स, यानी कि अधिक संख्या, एक काफी बड़ा नंबर आप लोग बोल सकते हैं, अबेंडेंस भी कई बार बोल देते हैं। जैसे नहीं एक बच्चा कह रहा है कि सर इतने आर्टिकल डिस्कस कर देता हूँ, पूरे दिन बैठकर मैं यही देखता रहता हूँ, ये भी पूरे नहीं होते मेरे। <laughs> तो उसके लिए बहुत संख्या में आर्टिकल हो गई है, ठीक है। कितना दर्द है लोगों को, कैसे कैसे दर्द दूर करूँ मैं, मेरी समझ में ये नहीं आता है। <laughs> अब बताओ इसका इसको क्या बोलूँ मैं। एक ही तरीका है, सुस्त हो जाओ और जिंदगी को एंजॉय करो। लिस्ट लेस यानी कि सुस्त रहना, कोई एनर्जी नहीं है भाई साहब, पड़े हुए हैं पूरे दिन, भाई साहब रजाई में पड़े हुए हैं, बाहर निकलने का मन नहीं कर रहा है बिल्कुल, सुस्ती आ गए हैं। <laughs> वो वाली ही ज़िंदगी एंजॉय कर लो, कोई ज़रूरत ही नहीं है काम करने की, क्या ज़रूरत है पढ़ने की, जॉब लेने की, अच्छी तो कट रही है, रजाई में लेटे रहो, लेटे रहो, ऐसे ही करते रहो काम, टाइम पास।
है कि नहीं? कभी कभी तो मन करता हूँ ना, कितना टीचर ये डांटता रहता है फालतू में। एक कहता है वीर भैया आप ना कई बार ना अंदर से खून में आग लगा देते हो, <laughs> पानी डाल लिया करो, ठंड में भी आग लग रही है, ठीक है। सफ्यूज, फैलाना, ठीक है, एक तरह से ग्रेजुअली चीज़ें आगे बढ़ना, पढ़ना स्टार्ट करोगे तो आगे आगे चीज़ें बढ़ेंगी, आराम से मजा आएगा काम को करने में, इंजॉय करोगे, तो धीरे धीरे चीज़ें अच्छे से चलती रहेंगी, ठीक है। सफ्यूज, ठीक है। प्रोटीन एक परिवर्तनशील लाइफ में, वो नहीं कहते कि एक तरीके से चीज़ें बदलती रहनी चाहिए, पर लेकिन इतने भी नहीं कि बहुरूपिया बन जाए, ठीक है, इसको बहुरूपिया भी बोलते हैं बेसिकली। परिवर्तनशील एक तरीके से चेंजिंग नेचर का, फ्रीक्वेंटली चीज़ें चेंज होती रहती हैं टाइम टू टाइम। कहते हैं ना कि पानी भी रुका हुआ सड़ जाता है, तो सड़ना नहीं है ज़िंदगी में। जब लगे, देखिए जहाँ पे भी आप लोगों को लगे ना, किसी रिश्ते में, किसी जगह पर, किसी पोजीशन में कि ज़िंदगी जीने में मज़ा नहीं आ रहा है, अब चीज़ें ख़राब हो रही हैं, एक मिनट में छोड़ के वहाँ से निकल लेना चाहिए, ठीक है। अपनी ज़िंदगी को बर्बाद करने वाली बात है। अभी यहाँ पर एक पट, एक पर्टिकुलर कमेंट मैंने पिन भी किया था, एक लड़की कह रही है कि सर एक लड़का है, वो बेसिकली छोड़कर चला गया, किसी और के साथ में रह रहा है, शादी कर कर लाइफ एंजॉय कर रहा है, सर मुझे बड़ा बुरा लगा। मतलब आप लोग खुद सोचो, इंसान ने शादी कर ली, वो लाइफ को अपनी अपनी लाइफ में मूव ऑन कर गया है, और आप जो है उस इंसान की वेट कर रहे हैं बैठे हुए, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये तो इसका मतलब ये होगा कि आप जो है एक तरीके से पॉजिटिव इतने हो गए हैं कि अपनी सारी चीज़ें छोड़ छाड़ कर उसी चीज़ के बारे में सोचे जा रहे हैं। मैं मानता हूँ ये चीज़ें आसान नहीं है, पर लेकिन ये इतनी भी मुश्किल नहीं है कि आप लोगों के जो माँ बाप ने दर्द आप लोगों के लिए झेला है उससे ज़्यादा ये ताकतवर आप लोगों के सामने होनी चाहिए। आपकी करियर, आपकी लाइफ से ज़्यादा ताकतवर ये आप लोगों के सामने होनी चाहिए। आसान नहीं है पर लेकिन इससे निकलना पड़ेगा, और जितनी जल्दी इससे निकल जाओगे उतना ही बेहतरीन जगह ज़िंदगी में पहुंच जाओगे। ये बात हमेशा ध्यान रखना, ओके। दोस्तों कैसा लगा लेक्चर, फीडबैक जरूर देना। अगर अच्छा लगा तो बताना, बुरा लगा तो बताना, बुरा लगा तो कैसे इंप्रूव करूँ वो भी बताना। सजेशन ऑलवेज जो है वो सर आंखों पर, जो भी आप लोगों को लगता है सजेशन आप लोग दे सकते हैं। फीडबैक देने के कई सारे तरीके हैं, आप लोग लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, चैनल तो आप लोगों ने सब्सक्राइब कर ही लिया होगा, बोलने वाली बात नहीं है। और या फिर वीडियो अगर लगती है अच्छी है तो दूसरों तक भी पहुंचा सकते हैं, प्यार बांटने से बढ़ता है। अगर लगता है कि दूसरों को फ़ायदा पहुंचा सकती है तो ये काम आप लोग जरूर करना। आसपास सफाई रखो, पानी और पेड़ पौधों को सेव करो, पॉलीथीन और प्लास्टिक बैग वगैरह बिल्कुल यूज़ नहीं करनी है। लेक्चर की पीडीएफ टेलीग्राम से जाकर डाउनलोड कर लेना, हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिल जाएगी। और जो भी वीडियो के बारे में बातें करता हूँ, कई बार वो सारी वीडियो भी पोस्ट कर देता हूँ यहाँ पर, ताकि आप लोगों को ढूंढने में दिक्कत न रहे, तो उसको भी जाकर आप लोग अपना रिविजन कर सकते हैं। कोई और दिक्कत परेशानी हो तो बताइएगा, मेरे साथ में आप लोग यहाँ पर कनेक्ट रह सकते हैं। कोशिश करो कि या तो आप लोग अगर पर्सनल बातें लिखनी है या तो जीमेल पर लिखो या फिर आप लोग इंस्टाग्राम पर लिखो, यहाँ पर मैं फ्रीक्वेंटली इनको देख लेता हूँ। कुछ टैग करना है अगर तो ट्विटर पर आप लोग कर सकते हैं, ताकि मैं भी दूसरों के साथ में उसको शेयर करूँ। कई बार स्टोरीज में आप लोग ही शेयर कर देता हूँ चीज़ें, आप लोगों ने देखा होगा, टाइम लगता है तो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। ज़िंदगी में अपना ध्यान रखो, आगे बढ़ते रहो। अगर किसी की हेल्प कर सकते हो उसकी लाइफ को थोड़ा सा प्रोग्रेसिव बनाने में, तो हमेशा अप्रिशिएट करो चीज़ों को, कभी भी डिमोटिवेट नहीं करना है। कोई आंसर लिख रहा है, अच्छा नहीं लिख रहा है, तो उसको बताओ कि यार ऐसे अच्छा लिख लो, तो एक दूसरे का हाथ पकड़कर आगे चलना है, तो साथ ही हाथ बटाने वाली फीलिंग होनी चाहिए, ठीक है।
नहीं है, एक candle lose nothing by lightening the another candle. तो यही बात यहाँ पर इसलिए चिपका रखी है, उस दिन से मैंने पढ़ाना स्टार्ट किया कि अगर तुम किसी की हेल्प करोगे ना तो आप लोगों की ज़िंदगी में अपने आप प्रोग्रेस होगी। नहीं यकीन आ रहा है तो इंप्लीमेंट करके देखो, फिर बताना। और अगर फिर भी प्रोग्रेस नहीं हुई तो पैसे वापस, टेंशन का ही हो, एक भी पैसा नहीं रखूंगा, सारी रिटर्न कर दूंगा, ठीक है। <laughs> तो हाउस द जोश है कि नहीं है? अच्छे से ध्यान रखो और एंजॉय करो और बताते रहो कैसी ज़िंदगी चल रही है, एक्सपीरियंस अपना शेयर करते रहा करो, ठीक है। अच्छा लगता है जब आप लोग बातें करते हो, ओके।